हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? होप सो बहुत अच्छे हैं, आप तैयारी चल रही होगी। हाँ जी, आइए आज मैं आप लोगों को icai के स्टडी मटेरियल से AS 10 और AS 2 दोनों कवर कराऊंगा। मैं आपको इन दोनों AS के स्टडी मटेरियल में जितने इलस्ट्रेशन दे रखे सारे कवर कराऊंगा, सारे क्वेश्चन कवर कराऊंगा, साथ में MCQ कवर कराऊंगा और इतना ही नहीं, साथ में आपको कॉन्सेप्ट भी रिवाइज कराऊंगा। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर देता हूँ। सितंबर 24 अटेम्प्ट के लिए एडवांस अकाउंट की RTP ऑलरेडी मैंने इसी चैनल पे अपलोड कर रखी है, उसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और पुराने बड़े सारे अटेम्प्ट की RTP MTP मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है, मैं जो उसकी प्लेलिस्ट है RTP MTP की, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आइए शुरू कर लेते हैं AS 10 से। नोट्स के लिए आप क्या करेंगे, हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर लेंगे, Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए AS 10 का नाम है property plant and equipment. AS 10 ये कहता है प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट वो टेंजिबल आइटम है सर जो दो कंडीशन पूरी करती है। पहली कंडीशन सर हमने उसे हेल्ड कर रखा है for the purpose of use in the production और आपका सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस और फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पज और फॉर आपका रेंटल टू अदर। हालांकि अगर मान लो अपने पास लैंड है, बिल्डिंग है या पार्ट ऑफ द बिल्डिंग है या लैंड एंड बिल्डिंग दोनों है और हमने उसको रेंट पे दे रखा है सर वो अपने लिए इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी बन जाती है। ठीक जी सर, AS 13 लगता है इनिशियली। ठीक जी सर। सेकंड कंडीशन क्या है कि सर हम इस सेट को यूज जो करेंगे एक्सपेक्टेड है कि मोर देन 12 मंथ इसे यूज करेंगे। ठीक जी सर। सर टेंजिबल आइटम वो होती है जिनका फिजिकल सब्सटेंस होता है। एक बात और मैं आपको बता दूं, ये जो वीडियो है ना ये रिवीजन पर्पज के लिए, इसलिए जो मेरी बोलने की स्पीड रहेगी नॉर्मल, नॉर्मल स्पीड से थोड़ी ज्यादा रहेगी। ठीक जी सर। देखिए प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को हम लोग sir as a asset record कर लेंगे अगर दो कंडीशन पूरी होती है। पहली कंडीशन सर हमें फ्यूचर में सर बेनिफिट मिलेंगे, इस बात की प्रोबेबिलिटी है। ठीक, इस बात की प्रोबेबिलिटी की फ्यूचर में हमें क्या मिलेंगे, बेनिफिट मिलेंगे। और सेकंड सर जो आपका प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट के ऊपर हमने कॉस्ट इनकर किया हम उसे रिलायबली मेजर कर पा रहे हैं। ठीक जी सर। अब एक क्वेश्चन अराइज होता है कि प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को हम बुक्स में रिकॉर्ड तो कर लेंगे, कितनी वैल्यू पर रिकॉर्ड करेंगे? कहता है इनिशियल रिकॉग्निशन बोलेंगे इसको। हम प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को इनिशियली सर किस पर रिकॉर्ड करेंगे, कॉस्ट प्राइस पे। ठीक जी सर। अब कॉस्ट में क्या आएगा क्या नहीं आएगा, देखिए अगर मैं एक ब्रॉडली बात करूं कॉस्ट की तो कहता है एनी एक्सपेंसेस या cost incurred in relation to PP shall be capitalised in such, uh, if such expenditure या such amount is necessary to incur to bring the asset to the location and condition and it to be capable of operating in the manner as intended by the management. Sir थोड़ा टेक्निकल हो गया, चलो सिंपल बताता हूँ। कहता है कोई भी डायरेक्ट एक्सपेंडिचर जो आपने प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट के रिगार्ड में खर्च किया है, इनकर किया है, वो जो एक्सपेंडिचर आपने इनकर किया वो डायरेक्ट हो, वो नेसेसरी हो असेट को उस कंडीशन और पोजीशन में लाने के लिए सर जैसा मैनेजमेंट उसे यूज करना चाहता। ठीक जी सर। अच्छा कॉस्ट में क्या क्या आएगा, सबसे पहले कहता है परचेज प्राइस आएगा। अब सर परचेज प्राइस में आपका जो टैक्स है उसे हम ऐड कर देंगे अगर उसका बेनिफिट नहीं मिलता। अगर सर टैक्स का बेनिफिट या क्रेडिट मिलता है या सर उसका रिफंड हमें मिल सकता है, ठीक, तो सर हम उसे कॉस्ट का पार्ट नहीं मानेंगे।
सर परचेज प्राइस को हम लोग क्या करेंगे सर, डिडक्ट कर देंगे any trade discount and rebate से, ठीक जी सर। सर देखिए क्या होता है, जितने भी डायरेक्ट एक्सपेंडिचर है सर हम लोग उसे क्या करते हैं, कैपिटलाइज करते हैं। डायरेक्ट एक्सपेंडिचर में सर क्या क्या आ सकता है सर, आपका मान लो मैंने क्या किया सर, एक property plant and equipment purchase की, ठीक जी सर। अब सर मैं उसे सर लोड करके लेके आया, फिर मैंने अनलोड कराया, फ्रेट मैंने पे किया, उसे इंस्टॉल कराया। सर मान लो मशीन थोड़ी बड़ी है, उसको मेरे को क्या करना पड़ेगा सर, रखने के लिए ना एक साइट बनवानी पड़ेगी, साइट प्रिपरेशन, ठीक जी सर। सर उसको एक्वायर करने के लिए सर, या जब हमने उसको एक्वायर करके लेके आए सर तो कंसल्टेंट की नीड पड़ी, तो सर हमने कंसल्टेंसी चार्ज पे किए, ठीक जी सर। सर असेट जो है मैंने उसकी रजिस्ट्री अपने नाम पे कराई सर, रजिस्ट्रेशन एक्सपेंडिचर आ सकते हैं, जैसे मान लो मैंने लैंड परचेज की, ठीक जी सर। अच्छा अब सर कभी कभी क्या होता है, जो असेट होती है ना उसकी नेचर ऐसी होती है कि सर उसको रन करने के लिए हमें ट्रायल रन करना पड़ता है। एग्जांपल के तौर पर सर हमने क्या किया, एक मशीन परचेज की, ठीक जी सर। अब सर जो हमने मशीन परचेज की ना सर, वो प्रॉपर प्रोडक्शन में तभी आ पाएगी जब सर हम उसके अंदर फाइव के जी रॉ मटेरियल वेस्ट कर देंगे। तो सर जो फाइव के जी रॉ मटेरियल वेस्ट होगा सर हम उसे क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। लेकिन यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि सर अगर कोई भी ट्रायल रन से प्रोसीड्स आती है हम उसे क्या करेंगे सर, कॉस्ट में से माइनस कर देंगे। सर देखिए अगर असेट एक बार रेडी टू यूज हो जाती ना तो सर उसके बाद के खर्चे हम कभी कैपिटलाइज नहीं करते, ठीक जी सर। सर क्या होता है, मैंने यहाँ पे एक असेट परचेज की, ठीक है सर। जनरली क्या होता है सर, असेट की यूजफुल लाइफ के बाद ना सर असेट को सेल किया जाता है, ठीक जी sir, as a scrap value. लेकिन सर कुछ असेट की नेचर ऐसी होती है कि सर वो सेल नहीं होगी, बल्कि उसे हमें क्या करना पड़ेगा सर, डिस्पोज करना पड़ेगा, डिसमेंटल करना पड़ेगा, डीकमीशनिंग लाइबिलिटी आएगी, ठीक जी सर। तो अगर सर यहाँ पे कोई भी डीकमीशनिंग लाइबिलिटी आती है, ठीक, डिसमेंटल कॉस्ट आती है, रिस्टोरेशन कॉस्ट आती है, जैसे मान लो एग्जाम्पल के तौर पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हमें बोला आप एक काम कीजिए, आप ना झारखंड के अंदर एक फैक्ट्री लगा लीजिए। हमने कहा ठीक है साहब, हम ना फैक्ट्री लगा लेते हैं झारखंड के अंदर, लेकिन सर हमें लैंड चाहिए उसके लिए। गवर्नमेंट ने कहा हम आपको लैंड दे देंगे, ठीक जी सर, लेकिन 25 ईयर के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, लैंड को खाली करना पड़ेगा। अब सर क्या होगा, यहाँ पे सर मैंने फैक्ट्री का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दिया, अब 25 ईयर के बाद सर जब मैं लैंड को खाली करूँगा सर वहाँ पे क्या आएगा सर, उससे रिस्टोर करने की कॉस्ट भी आएगी, क्योंकि सर जैसे केमिकल वगैरह से सर मैंने बड़ी सारी जमीन को वेस्ट कर दिया होगा सर उसको प्रॉपर लेवल करके मेरे को गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। तो सर ये जो रिस्टोरेशन कॉस्ट है, ठीक जी सर। अब इसका क्या ट्रीटमेंट होगा, कहता है, बात सुनिए ध्यान से, यहाँ पे सर रिस्टोरेशन कॉस्ट कितनी आएगी, हम ए एस ट्वेंटी नाइन के अकॉर्डिंग उसका एस्टिमेट लगाएँगे। सर हम ए एस टेन पढ़ रहे हैं बेटा, मेरे को बिल्कुल पता है, लेकिन मैं आपको बता दूँ जो एस्टिमेट लगेगा ना रिस्टोरेशन कॉस्ट का सर वो ए एस ट्वेंटी नाइन के अकॉर्डिंग लगेगा, ठीक जी सर। हम सर उसकी प्रेजेंट वैल्यू यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे, वो भी सर हम कैलकुलेट करेंगे एज पर ए एस ट्वेंटी नाइन, ठीक जी सर। लेकिन सर उस अमाउंट को हम क्या करेंगे सर, कैपिटलाइज कर देंगे, part of the cost of the asset मान के चलेंगे सर। ये जो कैपिटलाइजेशन होगा सर ये ए एस टेन का प्रोविजन है। ए एस टेन ये कहता है कि आप क्या करेंगे सर, उसे कैपिटलाइज कर देंगे, ठीक जी सर। अच्छा सर जो भी हम लोग यहाँ पे डीकमीशनिंग लायबिलिटी रिकॉर्ड करेंगे सर उसे हर साल अनवाइंड कर लें, कर देंगे इंटरेस्ट कॉस्ट से, और जो इंटरेस्ट कॉस्ट आएगी सर उसे क्या करेंगे, पीएनएल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे as per the provision of A S twenty nine, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं।
कभी कभी क्या होता है सर, मैं ना दो असेट का कंस्ट्रक्शन कर रहा हूँ या दो असेट को मैं एक्वायर कर रहा हूँ और मैंने डायरेक्ट एक्सपेंडिचर इनकर कर दिया कॉमन, ठीक, तो हम उसे क्या करेंगे सर, एलोकेट कर लेंगे। सर कॉस्ट में क्या क्या नहीं आएगा, सबसे पहले क्या था सर, कॉस्ट में आपका एडमिनिस्ट्रेटिव एंड जनरल ओवरहेड नहीं आएगा, आपके रूटीन के खर्चे नहीं आएंगे, ठीक जी सर। अगर सर कोई न्यू प्रोडक्ट या सर्विस हमने लॉन्च की उसके खर्चे नहीं आएंगे, ठीक जी सर। अगर सर हमने कोई न्यू बिजनेस फैसिलिटी ओपन की सर, उसके खर्चे नहीं आएंगे। सर अगर हम बिजनेस को कंडक्ट करते हैं न्यू लोकेशन पे तो शिफ्टिंग एक्सपेंडिचर सर नहीं आएंगे, ठीक है, न्यू लोकेशन में बिजनेस करने खर्चे नहीं आएंगे। सर एबनॉर्मल लॉस नहीं आएगा। सर एडवर्टीजमेंट के खर्चे नहीं आएंगे। सर कभी कभी क्या होता है, जैसे मान लो मैंने क्या किया, फ्री सैंपल डिस्ट्रीब्यूट कर दिए, तो सर वो कॉस्ट नहीं आएगी, ठीक जी सर, जो भी फ्री सैंपल की कॉस्ट है। सर कभी कभी क्या होता है सर, जो असेट होती है ना, मैं जब उसे यूज करता हूँ इनिशियली मेरे को ऑपरेटिंग लॉस होते हैं सर, वो लॉस भी नहीं आएगा, ठीक जी सर। अब कॉस्ट के रिगार्ड में सर कुछ बातें और डिस्कस कर लेते हैं। देखिए कॉस्ट में हमेशा एक्चुअल कॉस्ट हम कंसीडर करते हैं। एक्चुअल कॉस्ट का मतलब क्या है कि जैसे मान लो सर क्या हुआ, हमारे ना दो डिपार्टमेंट है, एक डिपार्टमेंट का नाम है मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट और एक डिपार्टमेंट का नाम है सर अपना कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट, ठीक जी सर। सर जो मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट है हम लोग क्या करते हैं सर, सीमेंट बनाते हैं, ठीक जी सर। अब हमने क्या किया सर, कंस्ट्रक्शन, अ, डिपार्टमेंट को ऑर्डर किया कि आप एक काम कीजिए, बीइंग ए मैनेजमेंट हमने ऑर्डर किया कि आप एक काम कीजिए, ऑफिस के लिए एक बिल्डिंग बनाइए, ठीक जी सर। अब ऑफिस के लिए अगर हमें बिल्डिंग बनानी तो हमें क्या करना पड़ेगा सर, सीमेंट परचेज करनी पड़ेगी। सीमेंट हमने क्या किया सर, अपने ही डिपार्टमेंट से परचेज कर ली। अब सर इंटरनल कंट्रोल पर्पज के लिए हमारे डिपार्टमेंट में सर क्या रूल है, रूल ये है कि अगर एक डिपार्टमेंट दूसरे डिपार्टमेंट में गुड्स ट्रांसफर करेगा तो टेन परसेंट प्रॉफिट ऐड करेगा। अब सर जो अपना मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट था उसने सर वन लाख के, के सीमेंट टेन परसेंट के साथ वन टेन में ट्रांसफर कर दी, किसको सर, कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट को। तो यहाँ पे हम लोग पता क्या करेंगे सर, जो कॉस्ट कंसिडर करेंगे ना सर वो वन लाख कंसिडर करेंगे, ना कि वन टेन, क्योंकि सर कॉस्ट का मतलब क्या है, एक्चुअल कॉस्ट, ठीक जी सर। सर असेट अगर एक बार रेडी टू यूज हो जाती है तो हम लोग क्या करेंगे सर, सर असेट अगर एक बार रेडी टू यूज हो जाती है तो सर उसके बाद के खर्चे हम लोग पीएनएल अकाउंट में चार्ज करते हैं, ठीक जी सर। सर देखिए क्या होता है, कभी कभी सर हम लोग ना बोरोइंग ले लेते हैं असेट के कंस्ट्रक्शन के लिए, ठीक जी सर, या एक्वायर करने के लिए। कहता है सर अगर आपकी कोई बोरोइंग कॉस्ट है तो आप उसका treatment as per A S sixteen करेंगे। ए एस सिक्सटीन ये कहता है कि अगर आपने बोरोइंग कॉस्ट इनकर की in relation to qualify asset तो आप उसे क्या करेंगे, कैपिटलाइज कर देंगे। और अगर आपने बोरोइंग कॉस्ट इनकर की अदर देन ऑन क्वालिफाई एसेट तो आप क्या करेंगे सर, उसे पीएनएल अकाउंट में सर, सर उसे आप क्या करेंगे, पीएनएल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे, ठीक जी सर। सर कभी कभी क्या होता है, जैसे मान लो मैं एक असेट परचेज करने गया, मैंने कहा भाई साहब ये असेट कितने की, उसने कहा फिफ्टी थाउजेंड की। मैंने कहा मेरे को जानते हो? उन्होंने कहा बिल्कुल अच्छे से जानते हैं। मैंने कहा अच्छा पक्का? उन्होंने कहा हाँ जी। मैंने कहा अगर मैं दो साल के बाद पेमेंट करूँ तो चलेगा? उन्होंने कहा बिल्कुल चलेगा सर, लेकिन आपको दो साल के बाद ना पेमेंट जो करनी पड़ेगी सेवेंटी थाउजेंड करनी पड़ेगी। मैंने कहा ठीक है। अब सर यहाँ पे मान लो मैं असेट ले आया, कैश प्राइस फिफ्टी थाउजेंड था, लेकिन मैं पेमेंट करूंगा सेवेंटी थाउजेंड, ठीक जी सर। सर इसे बोलते हैं डेफर्ड पेमेंट। तो सर डेफर्ड पेमेंट के केस में हम लोग क्या करते हैं सर, जो यहाँ पे सर कैश प्राइस है उसे कैपिटलाइज कर देते हैं, और सर जो डिफरेंस है आपका पेमेंट और कैश प्राइस का उसे हम sir as a interest expenses treat करते हैं। सर उसे हम क्या करेंगे सर, इंटरेस्ट एक्सपेंसेस को sir as per the provision of AS आपका सिक्सटीन डील करेंगे, ठीक है जी सर। मतलब बोरोइंग कॉस्ट अगर वो है in relation to qualify asset, मतलब ये जो इंटरेस्ट कॉस्ट है सर अगर ये in relation to qualify asset है तो हम इसे कैपिटलाइज कर देंगे, अगर ये अदर देन क्वालिफाई एसेट तो सर हम इसे क्या करेंगे, फाइनल अकाउंट में चार्ज कर देंगे, ठीक जी सर। सर कभी कभी क्या होता है, एंटिटी ना एक साथ एक से ज़्यादा असेट परचेज कर लेती है। जैसे मान लो उसने असेट परचेज की ए बी सी डी, ठीक है, फोर असेट परचेज कर ली सर टोटल टेन थाउजेंड की। अब सर जो टेन थाउजेंड की असेट उसने परचेज की है इसे वो कैसे एलोकेट करेगी? कहता है सर फेयर वैल्यू के रेशो में। अब यहाँ पे ना स्टूडेंट को कंफ्यूजन हो जाती है, उनको लगता है कि इनिशियली हम लोग प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को कॉस्ट प्राइस पर रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन सर यहाँ पे कह रहे फेयर वैल्यू पर। देखिए मैं ये नहीं कह रहा फेयर वैल्यू पर रिकॉर्ड कर लो, मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो टेन थाउजेंड की आपने कंबाइंड कॉस्ट इनकर की ना, इसे असेट वाइज कैसे एलोकेट करेंगे फेयर वैल्यू के रेशो में। सर जैसे मान लो यहाँ पे फाइव थाउजेंड है, यहाँ पे फोर थाउजेंड है, यहाँ पे वन थाउजेंड है और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड है। तो हम लोग क्या करेंगे सर इस रेशो में इस कॉस्ट को एलोकेट कर लेंगे, ठीक जी सर। सर एक कॉन्सेप्ट आता है आपका डिस्काउंट का। सर डिस्काउंट का हम क्या ट्रीटमेंट करेंगे? देखिए डिस्काउंट दो टाइप के होते हैं, एक होता है आपका सेटलमेंट डिस्काउंट, एक होता है आपका ट्रेड डिस्काउंट। अगर मैं बात करूँ सर ट्रेड डिस्काउंट की, तो हम लोग क्या करते हैं सर, सर उसे ना परचेज प्राइस के अगेंस्ट एडजस्ट कर देते हैं, ठीक है, वॉल्यूम डिस्काउंट या आपका ट्रेड डिस्काउंट है। और अगर सर सेटलमेंट डिस्काउंट है तो हम उसे क्या करेंगे सर अदर इनकम मान के चलेंगे। हालांकि ए एस टेन इसके बारे में साइलेंट है, लेकिन सर प्रैक्टिस में हम लोग क्या करते हैं सर उसे अदर इनकम मान के चलते हैं, ठीक जी सर। ए एस टेन ना एक बहुत बड़ा ए एस है, इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट है। तो मैं एक काम करता हूँ, मैंने आपको इनिशियल रिकॉग्निशन के बारे में बता दिया, असेट के डेफिनेशन के बारे में बता दिया, रिकॉग्निशन क्राइटेरिया के बारे में बता दिया, ठीक जी सर। अब हम एक काम करते हैं, मैं ना इलस्ट्रेशन पे चलता हूँ, ठीक जी सर। और सर जो बातें मैंने डिस्कस कर ली, अगर उसी से रिलेटेड इलस्ट्रेशन या क्वेश्चन है तो हम उसको सोल्व कर लेंगे, और अगर मान लो कोई नई बात है सर तो मैं आपको पहले उसका कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक जी सर। इलस्ट्रेशन वन से पहले सर मेरे को एक कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करना, बड़े ध्यान से मेरी बात सुनेंगे। देखिए क्या होता है सर, ए एस टेन ये कहता है कि मान लो सर आपकी असेट यहाँ पे रेडी टू यूज हो जाती है, तो आप क्या करेंगे सर यहाँ तक के खर्चे कैपिटलाइज करेंगे और इसके बाद के खर्चे सर आप क्या करेंगे सर कैपिटलाइज नहीं करेंगे, ठीक है, पी एंड एल अकाउंट के अंदर चार्ज करेंगे, ठीक जी सर। लेकिन सर अगर मान लो मैं असेट को यूज यहाँ करता हूँ तो भी मैं आपको बता दूं सर यहाँ से यहाँ तक के खर्चे मैं पी एंड एल अकाउंट में ही चार्ज करूंगा, ठीक जी सर। सर एक कॉन्सेप्ट और आता है कि जब आप असेट को रूटीन में यूज करते हैं तो उसके ऊपर सब्सिक्वेंट एक्सपेंडिचर इनकर्ड होते हैं। सब्सिक्वेंट एक्सपेंडिचर का मतलब क्या है कि asset already ready to use है, आपने अमाउंट कैपिटलाइज कर दिया, अब सर असेट को यूज करने की वजह से आपको कुछ खर्चे रूटीन में करने पड़ते हैं, ठीक जी सर। तो सर ऐसे खर्चों को बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइड किया जाता है। एक सर आपके रूटीन के एक्सपेंडिचर, ठीक, जिसे हम सर रिपेयर एंड मेंटेनेंस भी बोलते हैं, ठीक है जी सर। जो सर अपने रूटीन के खर्चे होते हैं उसे हम क्या करते हैं पी एंड एल अकाउंट में चार्ज कर लेते हैं, ठीक जी सर। सेकंड सर क्या होता है कि जैसे मान लो हमने क्या किया सर, किसी पार्ट को रिप्लेस कर दिया। अगर हम किसी पार्ट को रिप्लेस करते हैं, हम किसी पार्ट को क्या करते हैं रिप्लेस करते हैं सर, अगर वो जिस पार्ट को हमने रिप्लेस किया, जो हमने सब्सिक्वेंट एक्सपेंडिचर इनकर किया, अगर वो पीपी की डेफिनेशन क्वालिफाई करता है सर उसे कैपिटलाइज करते हैं और पुराने पार्ट के कैरिंग अमाउंट को डीकैपिटलाइज करते हैं, ठीक जी सर। सर कभी कभी क्या होता है जैसे ओवरहोल और मेजर इंस्पेक्शन होता है तो सर उसके समय हम उसे क्या करते हैं सर, सर उसे कैपिटलाइज करते हैं और, और जो उसके अगेंस्ट सर ऑलरेडी कैरिंग अमाउंट उसे हम क्या करते हैं डीकैपिटलाइज करते हैं, ठीक जी सर। एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपको बताने जा रहा हूँ, अगर मैं सब्सिक्वेंट एक्सपेंडिचर इनकर करता हूँ प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट पे, ठीक जी सर, और वो सब्सिक्वेंट एक्सपेंडिचर सर पीपी की डेफिनेशन क्वालिफाई कर देता है, मतलब सर मतलब ये है कि पीपी की डेफिनेशन क्वालिफाई कर लेता है और रिकॉग्निशन क्राइटेरिया क्वालिफाई कर लेता है, जैसे सर उससे फ्यूचर में बेनिफिट मिलेंगे और उसके ऊपर जो हमने कॉस्ट इनकर की उसे हम रिलायबली मेजर कर पाएंगे, तो सर उस अमाउंट को फिर हम क्या करते हैं कैपिटलाइज करते हैं, ठीक है जी सर। आइए इलस्ट्रेशन वन पढ़ते हैं।
एंटिटी ए, आप एक काम करेंगे, पेज नंबर पे आएंगे 5.26 पे, जल्दी पहुंचिए 5.26। Entity A, a supermarket chain, is renovating one of its major store. The store will have more available space for in-store promotion outlet after the renovation and will include a restaurant. ठीक जी sir. Management is preparing the budget for the year after the store reopen. Sir जब स्टोर रीओपन होगा मैनेजमेंट उसका बजट बना रहा है, which include the cost of remodeling and expectation of a 15% increase in sale resulting from the store renovation. अब ये देखिए सर, ये आपने मेजर एक्सपेंडिचर इनकर किया, इससे सर आपकी रेवेन्यू बढ़ रही है, तो हम लोग क्या करेंगे सर, इसे कैपिटलाइज कर देंगे खर्चे को, ठीक। Will attract new customer, state whether the remodeling cost will be capitalized or not. The expenditure in remodeling the store will create future economic benefit. 15% increase in sale हो जाएगी और सर उसकी कॉस्ट का हम रिलायबली मेजर कर पा रहे हैं, तो सर हम उसे क्या करेंगे, कैपिटलाइज कर देंगे, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं इलस्ट्रेशन नंबर 2 की तरफ। सर इलस्ट्रेशन नंबर 2 है पेज नंबर 5.30 पे, पढ़ेंगे जल्दी से। मैं आपको ना हर क्वेश्चन से पहले ना 10 टू 15 सेकंड दिया करूंगा ताकि, ताकि आप ना वीडियो को पॉज करके एक बार क्वेश्चन पढ़ लें। I know sir कि 10 टू 15 सेकंड में क्वेश्चन पढ़ना प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं है, लेकिन आप वीडियो को पॉज करके पढ़ लें, क्योंकि पढ़ेगा क्वेश्चन तभी पढ़ेगा क्वेश्चन, ठीक सर। ये हमारा पेट डायलॉग रहता क्लास का और मैं क्वेश्चन को बड़ी बारीकी से एक्सप्लेन करता हूँ, क्योंकि सर अगर क्वेश्चन में क्लैरिटी है ना तो आपका आंसर कभी गलत होगा ही नहीं, ठीक। Entity A has an existing freehold property, factory, uh, property, which it intend to knock down and redevelop. Sir, entity A के पास एक existing freehold factory property है, which it intend to knock down and redevelop. Sir, जिसे वो knock down करना चाहती है और redevelop करना चाहती है। During the redevelopment period of the company will move its production facility to another temporary site. बात समझिए सर, ये लोकेशन ए है, ये लोकेशन बी, ठीक जी सर। सर यहाँ से वो इसे यहाँ पे शिफ्ट कर रही है और इसे सर क्या कर रही है, रिनोवेट कर रही है, ठीक है जी सर, अपडेट कर रही है, ठीक जी सर, रीडेवलप कर रही है। तो मैं आपको बता दूं लोकेशन ए पे जो एक्सपेंडिचर इनकर्ड होगा सर वो तो कैपिटलाइज हो जाएगा, ठीक जी सर, क्योंकि हम लोग यहाँ पे डेवलपमेंट का काम कर रहे हैं। लेकिन सर जो इसको यहाँ पे शिफ्ट करेंगे ना, शिफ्टिंग के एक्सपेंडिचर सर इसकी कॉस्ट में ऐड नहीं होंगे, ठीक जी sir. Sorry, <clears throat> the following incremental cost will be incurred. Setup of 5 lakh to install machinery in the new location. Sir new location में आपने जो मशीनरी इंस्टॉल की है सर उसका खर्चा कैपिटलाइज नहीं होगा, रेंट सर कैपिटलाइज नहीं होगा, removal cost of 3 lakh to transport the machinery from the old location to temporary location, sir ये अमाउंट कैपिटलाइज नहीं होगा। Can these cost be capitalize into the cost of the new building? No. मैंने इसका आपको रीजन बता दिया था कि अगर हम कोई भी न्यू लोकेशन पे सर बिजनेस को शिफ्ट कर रहे हैं किसी भी न्यू लोकेशन पे, तो अगर कोई भी एक्सपेंडिचर इंकर करते हैं सर आपका लोकेशन शिफ्टिंग का, बिजनेस को शिफ्ट करने का, ठीक है, तो हम उसे कैपिटलाइज नहीं करते, ठीक जी सर। चलिए इलस्ट्रेशन 3, You are required to ascertain the amount at which the machinery should be capitalize. Sir आपने बताना कि हम मशीन को कितने अमाउंट पे कैपिटलाइज करेंगे, ठीक है जी sir. Omega Limited contracted with a supplier to purchase machinery which is to be installed in its one department in 3 month time, ठीक सर। ओमेगा ने कॉन्ट्रैक्ट किया सप्लायर के साथ, वो एक मशीन परचेज करेगा सर जो कि एक डिपार्टमेंट इंस्टॉल होगी 3 मंथ के अंदर, ठीक है जी सर। तो सर 3 मंथ के अंदर सर जो भी आपके डायरेक्ट एक्सपेंडिचर होंगे सर वो भी कैपिटलाइज हो जाएंगे, ठीक है जी सर। लेकिन अगर इनडायरेक्ट खर्चे की बात करें तो सर रूटीन के खर्चे वो कैपिटलाइज नहीं होंगे। Special foundation were required for the machinery which were to be prepared with the this supply lead time, ठीक है। The cost of the site preparation and the line laying foundation were आपका 140। अब देखिए सर साइट प्रिपरेशन, अ, और फाउंडेशन कॉस्ट सर 140, इसे कैपिटलाइज कर देंगे, ठीक जी sir. These activity were supervised by a technician during the entire period who is employed for this purpose of 45,000 per month. अब यहाँ पे देखिए सर हमने इसके लिए क्या किया, एक सर सुपरवाइज के लिए सर, अ, टेक्नीशियन अपॉइंट किया, तो सर जिसकी सैलरी 45,000, अ, पर मंथ है। अब 3 मंथ सर इसको डेवलपमेंट में लगेंगे, तो हम लोग क्या करेंगे 45,000 इंटू 3 135 से सर इस अमाउंट को कैपिटलाइज करते हैं, ठीक सर। जो साइट प्रिपरेशन कॉस्ट है सर उसे कैपिटलाइज कर देंगे। The machine was purchase at rupees one crore fifty eight lakh, ठीक है, capitalise. 50,000 transportation charges were incurred to bring the machine to the factory site, capitalise. Architect sir was appointed at a fee of 30,000 to supervise machinery installation at the factory site, sir capitalise. तो ये टोटल अमाउंट सर क्या हो जाएगा, कैपिटलाइज हो जाएगा, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं सर, बात सुनिए ध्यान से ना। एक बड़ा प्यारा सा एग्जाम्पल को एक्सप्लेन करता हूँ, फिर इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, ठीक जी सर। सर हम लोगों ने क्या किया, एक ना मेडिकल स्टोर था हमारा, ठीक है। अब सर हमने मेडिकल स्टोर को अपडेट करने की सोची, ठीक है, कि भाई इसको ना ऐसा कर लेते हैं, जैसे मान लो मेडिसिन वगैरह ना कहीं कहीं रखी होती थी, मिलते नहीं थे। हमने क्या किया, डिसाइड किया कि मेडिकल स्टोर को ना प्रॉपर अपडेट करते फर्नीचर वगैरह के साथ, ठीक जी सर। इसे सर एक तरीके से रीडेवलप करते, ठीक जी सर। अब सर हमने क्या किया, एक बंदे को कॉन्ट्रैक्ट दे दिया कि भाई साहब इसे ना रीडेवलप कर दो, ठीक। उसने सर इसे रीडेवलप कर दिया, उसे 3 महीने रीडेवलपमेंट पे लगे, ठीक जी सर। तो सर जो भी रीडेवलपमेंट पे इसकी कॉस्ट होगी वो कैपिटलाइज हो जाएगी, ठीक जी सर। एक बात, दूसरी बात सर, जो रूटीन में हमारा स्टाफ था वो आ रहा था, हम उसको सैलरी पे कर रहे थे सर, वो खर्चा इरिस्पेक्टिव ऑफ कि ये आपका रीडेवलप हो या ना हो, वो खर्चा इनकर्ड होना था, तो वो आपका इनडायरेक्ट खर्चा हो गया सर, रूटीन का खर्चा हो गया, उसे हम पीएनएल अकाउंट में चार्ज करेंगे, ठीक जी सर। अब सर हमने क्या कर रखा था, मेडिसिन वगैरह यहाँ पैक करके रख रखी थी, ठीक है जी सर। अब सर इसे ओपन करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा सर, सर ये जो मेडिसिन वगैरह रखी थी सर उसको प्रॉपर लोकेशन पे रखना पड़ेगा। अब सर ये जो खर्चा ना प्रॉपर लोकेशन पे मेडिसिन रखना, सर इस डेवलपमेंट से उसका कोई लेना देना नहीं है, तो सर उस खर्चे को भी हम क्या करेंगे, पीएनएल अकाउंट में चार्ज करेंगे, ठीक जी सर। जब भी सर आपका इलस्ट्रेशन 4 जैसा क्वेश्चन आए ना, तो ये मेडिकल स्टोर वाला आप एग्जाम्पल माइंड में रखना कि अगर मान लो मेडिकल स्टोर हमने रीडेवलप करा लिया, ठीक है, अब सर मेडिसिन वगैरह अगर हम रख रहे हैं, उसे रीओपन कर रहे हैं और उसमें हमें टाइम लग रहा है, तो सर जो भी उस टाइम के दौरान खर्चा होगा सर वहां पे हम उसे कैपिटलाइज नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि असर तो रेडी टू यूज हो चुकी है ना सर। चलें जी सर, चलिए Entity A which operate a major chain of supermarket. Sir entity A क्या कर रही है सर, ऑपरेट कर रही है एक मेजर चेन ऑफ सुपरमार्केट को, has acquired a new store location, ठीक है सर, उसने एक न्यू स्टोर लोकेशन को एक्वायर किया, ठीक। The new location require significant renovation expenditure. Sir जो न्यू लोकेशन है ना वो sir significant renovation expenditure require कर रही है, ठीक है। Management expect that the renovation will last for 3 month during which the supermarket will be close, ठीक है। Management has prepared the budget for this period including expenditure related to construction and remodelling cost, salary of staff who will be preparing the before store before its opening and related utility cost. Sir अब ये जो आपका खर्चा ना सर, ये आपका कैपिटलाइज नहीं होगा। What will be the treatment of such expenditure? देखिए management should capitalise the cost of construction and remodelling the supermarket, बिल्कुल ठीक है, because they are necessary to bring to the store to the condition necessary for it to be capable of operating in the manner intended by the management, जो मैंने स्टार्टिंग में सेंटेंस बोला था, ठीक जी sir. The supermarket cannot be opened without incurring the remodeling expenditure and thus the expenditure should be considered as part of the asset, ठीक। However, if the cost of the salary, utility and storage of goods are in the nature of operating expenditure that would be incurred if the supermarket was open. Sir अगर ये ओपन होती तो भी ये खर्चा होता, then these costs are not necessary to bring the store to the condition necessary for it to be capable of operating in the manner intended by the management and should be expensed, ठीक जी सर। इलस्ट्रेशन 5, इससे पहले सर एक एग्जांपल डिस्कस करता हूँ। देखिए क्या होता है सर, हमने ना एक बहुत ही बढ़िया सिनेमा हॉल बनाया है। अब ऐसा सिनेमा हॉल आसपास नहीं है, लेकिन सर हमें ना बड़ी टेंशन हो रही है कि यार हमने ना सिनेमा हॉल के ऊपर बहुत मोटा पैसा लगा दिया, मान लो 50 करोड़ लगा दिया, ठीक है जी सर। अब सर टेंशन ये हो रही है कि पता लगा क्लाइंट ही नहीं आया तो सिनेमा हॉल का हम फिर करेंगे क्या, इसका तो यूज ही नहीं हो पाएगा प्रॉपर। तो हमने क्या किया सर, एक तरीके से प्रमोशन करने के लिए ना पहले 3 महीने सर टिकट का रेट ना 60% डिस्काउंट पे कर दिया। अगर आप देखेंगे सर तो ये जो 60% डिस्काउंट पे मैंने टिकट का रेट किया है तो सर ये मेरी प्रमोशनल एक्टिविटी एक तरीके से, ठीक है, तो ये अमाउंट सर कभी कैपिटलाइज नहीं होगा, ठीक जी sir. An amusement park has a soft opening to the public to trial run its attraction, ठीक जी सर। अब सर ट्रायल रन का मतलब ये नहीं कि ये ट्रायल रन है, देखिए ट्रायल रन का मतलब होता है सर वो नेसेसरी है असेट को उस कंडीशन में लाने के लिए जैसा सर ऑपरेट हम करना चाहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे बात सुनिए ध्यान से सर, एक मशीन है, हम उसे यूज नहीं कर पाएँगे अगर 5 केजी रॉ मटेरियल वेस्ट नहीं होगा, तो सर वो आपका ट्रायल रन है, ठीक जी सर। एग्जाम्पल के तौर पे सर जैसे मान लो हमने क्या किया, सिनेमा हॉल रेडी कर लिया, लेकिन अभी ना कुछ गैप लग रहे हैं हमें। अब वो गैप क्या है, हमने कहा कि एक काम करते हैं 10 डेज ना ट्रायल रन चला देते हैं और जो जो गैप होंगे, अ, कस्टमर से पूछ लेंगे और उन गैप को फिल कर लेंगे, तो सर वो भी ट्रायल रन है। मतलब अगर हम वो ट्रायल रन नहीं करते तो वो असेट मान लो यूज ही नहीं हो पाते, ठीक जी सर। यहाँ पे sir trial run its attraction का मतलब क्या है कि हम एक तरीके से सॉफ्ट ओपनिंग कर रहे हैं कि लोग आए और पार्क को देखें, ठीक। Tickets are sold at 50% discount during this period and the operating capacity is 80%. The official opening day of the amusement park is 3 months later, ठीक है सर। हमने जैसे मान लो आपको बताता हूँ, सिनेमा हॉल पूरी तरह से रेडी है, हमने कहा पहले एक महीने फ्री मूवी देखो, उसके बाद हम फिर हम क्या करेंगे, ऑफिशियली अनाउंसमेंट, अनाउंसमेंट करेंगे इसको ओपन करने की। सर ये सब एक तरीके से प्रमोशनल एक्टिविटी, ठीक जी sir. The official opening day of the amusement park is 3 month later. Management claim that the soft opening is a trial run necessary for the amusement park to be in the condition capable of operating in the intended manner. Accordingly, the net operating cost incurred should be capitalized. Comment. ठीक जी सर। सर देखिए जो नेट ऑपरेटिंग कॉस्ट है उसे आप कैपिटलाइज नहीं करेंगे, ठीक है, उसे पीएनएल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे क्योंकि सर वो आपका नेसेसरी नहीं है, पार्क आपका रेडी, ठीक जी सर। चले हाँ जी, आइए आगे बढ़ते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर 6, ये इलस्ट्रेशन आपका है अगर हमने असेट को एक्सचेंज में एक्वायर किया, ठीक जी सर। बड़े ध्यान से मेरी बात सुनेंगे, मैं एक काम करता हूँ इस कॉन्सेप्ट को ना एक छोटा सा एग्जाम्पल बना के डिस्कस कर लेता हूँ। ये मेरी बैलेंस शीट है, ठीक है जी सर। आराम से बात सुनेंगे। एक्सचेंज में अगर हम एसेट एक्वायर करते हैं तो उसे कैसे रिकॉर्ड करेंगे? सर बच्चों को ना बहुत टेक्निकल पॉइंट लगता है, मैं आपको बता दूं इससे आसान कोई पॉइंट है ही नहीं है। हाँ जी, बस आपने अगली 5 मिनट मेरी बातें बड़े ध्यान से सुननी, ठीक जी सर। सर मान के चलते हैं हमारे पास कार ए थी, ठीक है सर, और 1 लाख उसकी बुक वैल्यू थी, कैरिंग अमाउंट था, ठीक जी सर। हम सर इस कार को मान लो सर पैसेंजर को लाने ले जाने के लिए यूज करते थे, ठीक है जी सर, हम बिजनेस में सर ऑपरेटिंग एक्टिविटी के लिए इसे यूज करते थे, ठीक है जी सर। अब एक दिन सर ड्राइवर साहब क्या हुआ, कार लेके कहीं गए हुए थे, या मान लो मैनेजमेंट ही कार लेके गया होता, मैनेजमेंट ही चलाता, एक ही मालिक था सर, वही इस कार को चलाता, ठीक है जी सर। अब उसने देखा यार एक, अ, जगह वो रुका मान लो खाना खाने के लिए, उसने देखा एक कार और खड़ी है, वो उस कार को ऐसे घूर के देखने लग गया। अब जो उस कार का ओनर था वो इस कार को देखने लग गया। हमने उसे बोला भाई साहब हमारी कार को क्यों देख रहे हो? उसने कहा आप हमारी कार को क्यों देख रहे हो? हमने कहा हमें आपकी कार पसंद है। उसने कहा हमें आपकी कार पसंद है। हमने कहा इतनी पसंद है तो एक्सचेंज कर लेते। उसने कहा ठीक है एक्सचेंज कर लेते, ठीक जी सर। मान लेते सर उसकी कार का नाम कार बी है। अब सर ये हो गया एक, जो आपका acquisition of asset in exchange of non monetary consideration या combination of monetary and non monetary, अगर मैं कुछ कैश पे करता हूँ या कैश रिसीव करता हूँ, ठीक जी सर। सर उसकी कार का नाम कार बी था। तो सर अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो मुद्दा एक उठता है कि जो मैं कार बी को एक्वायर कर रहा हूँ इसे कितनी वैल्यू पर रिकॉर्ड करूँगा, ठीक जी sir. Car B account debit कितनी वैल्यू पाएगी, करेंगे चर्चा। देखिए सर जब मैं कार बी को लेके आऊँगा और कार ए उसे दे दूँगा तो कार ए मेरे को क्या करनी पड़ेगी, अपनी बुक्स में से डी रिकॉग्नाइज करनी पड़ेगी। कितने अमाउंट पे, 1 लाख पे। क्या इसमें कोई दो राय है? नहीं सर।
क्योंकि सर जो डीकैपिटलाइज अमाउंट होता है सर वो हमेशा बुक वैल्यू पे होता है, ठीक है, ये तो डीकैपिटलाइज हो गया, ठीक जी सर। अब सर कार बी को मैं कितनी वैल्यू पर रिकॉर्ड करूँ? सबसे पहले ए एस टेन ये कहता है कि जब आपने ट्रांजैक्शन को एक्सचेंज किया, ये बताइए क्या ट्रांजैक्शन में कॉमर्शियल सब्सटेंस था? हमने कहा है ये क्या होता है? ए एस टेन कहता है कॉमर्शियल सब्सटेंस का मतलब है कि कार को एक्सचेंज करने से क्या कैश फ्लो में चेंज हुआ है, क्या फ्यूचर बेनिफिट में चेंज हुआ है। हमने कहा जी कोई बेनिफिट में चेंज नहीं हुआ। कहता फिर चुपचाप एक काम करो, इसे वन लाख पे रिकॉर्ड कर लो। एक तरीके से आपने कार को रिप्लेस तो कर लिया, लेकिन आपके पास जो कैश फ्लो कार ए देती वही कार बी देगी, तो आप इसे क्या करेंगे, वन लाख पे रिकॉर्ड कर लिया, ठीक जी सर। यहाँ पे स्टूडेंट की क्वेरी आती कि सर जब कैश फ्लो में चेंज ही नहीं हो रहा, ना प्रॉफिट हो रहा ना लॉस हो रहा, हमने कार को क्यों एक्सचेंज किया? बेटा वो उनकी समस्या है ना, वो उनका अपना डिसीजन है। मैं आपसे पूछता हूँ, कई बार क्या होता है, जैसे मान लो आपके पास एक मोबाइल है, आपके दोस्त के पास मोबाइल है, आपने मोबाइल एक्सचेंज कर लिया, उससे कितना बड़ा बेनिफिट मिल जाएगा आपको अलग से? सर कुछ भी नहीं, फिर एक्सचेंज क्यों करते हो? सर हमारी मर्जी। सेम बात मैं यहाँ पे कह रहा हूँ, ए एस टेन सर ये नहीं कहता कि ट्रांजैक्शन कैसे करनी, ए एस टेन ये कहता है ट्रांजैक्शन अगर होगी तो अकाउंटिंग कैसे करनी है। प्लीज मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कभी ये नहीं कहेंगे कि भाई साहब इस ट्रांजैक्शन को ऐसे कर दो ना, वो कहते हैं ट्रांजैक्शन अगर आपने कर ली तो हम अकाउंटिंग ट्रीटमेंट बताएंगे। अब मैं पहुंचा ए एस टेन के पास, भाई साहब मैंने ऐसे ऐसे कार एक्सचेंज की है, ए एस टेन कहता है अच्छा कार एक्सचेंज कर ली, अब मेरे क्वेश्चन का आंसर दो, मैं आपको ट्रीटमेंट बताऊंगा, ठीक जी सर। उसने मेरे से पूछा ए एस टेन ने कि क्या ट्रांजैक्शन की वजह से आपके कॉमर्शियल सब्सटेंस है? मैंने कहा ना। कह रहा चुपचाप वन लाख पे रिकॉर्ड कर लो। मैंने कहा साहब हाँ कॉमर्शियल सब्सटेंस है, मेरे जो कैश फ्लो वो चेंज हो जाएंगे या एक्सपेक्टेड बेनिफिट चेंज हो जाएंगे, कम या ज्यादा हो जाएंगे, हो जाएंगे, ठीक जी सर। उसने कहा ठीक है, फिर अगले क्वेश्चन का आंसर दो। मैंने कहा बोलो, जो कार ए और बी है क्या इनमें से किसी भी सेट की फेयर वैल्यू आइडेंटिफाई हो पा रही है? और फेयर वैल्यू आपकी रिलायबल होनी चाहिए। मैं आपको बता दूं पूरे एएस की दुनिया में, इवन सर इंड एएस की दुनिया में, इवन आईएफआरएस की दुनिया में, इंटरनेशनली भी, ठीक जी सर। अगर सर आप किसी भी अमाउंट को मेजर करते हो और उसका रिलायबली एस्टिमेट नहीं लग पा रहा है तो सर आप उसे फिर रिकॉर्ड नहीं करेंगे, ठीक जी सर। हमने कहा सर फेयर वैल्यू आइडेंटिफाई नहीं हो पा रही या आइडेंटिफाई हो पा रही रिलायबल नहीं है, कहते फिर उसे आप क्या करेंगे, वन लाख पे रिकॉर्ड कर लेंगे। बन की बात, हाँ जी सर। हमने कहा साहब कॉमर्शियल सब्सटेंस भी है और फेयर वैल्यू आइडेंटिफाई भी हो पा रही है। हमने क्या बोला, आपका कॉमर्शियल सब्सटेंस भी ट्रांजैक्शन में फेयर वैल्यू आइडेंटिफाई भी हो पा रही है। ए एस टेन कहते हैं किसकी फेयर वैल्यू आइडेंटिफाई हो पा रही है? हमने कहा साहब कार बी की, जो हम एक्वायर करके लेके आ रहे हैं। कह रहे कितनी फेयर वैल्यू? हमने कहा एट्टी, कह रहे एट्टी पर रिकॉर्ड कर लो। हमने कहा वन टेन, कह रहा फिर वन टेन पर रिकॉर्ड कर लो, और जो डिफरेंस आएगा पी एंड एल अकाउंट में लेके चले जाओ। बन गई बात जी सर। इसका मतलब सर हम लोग क्या करेंगे, कार बी को फेयर वैल्यू पर रिकॉर्ड करेंगे अगर दो कंडीशन पूरी होती। पहली कंडीशन सर ट्रांजैक्शन में कॉमर्शियल सब्सटेंस है, और दूसरी कंडीशन सर हम आइडेंटिफाई कर पा रहे फेयर वैल्यू। हमने कहा साहब कार बी की फेयर वैल्यू आइडेंटिफाई ना हो पा रही, तो कार ए की फेयर वैल्यू आइडेंटिफाई हो पा रही क्या? हाँ जी। इसका मतलब क्या है कि जो आपने सेक्रीफाइस किया सर उसकी फेयर वैल्यू ले लो, नाइनटी है, वन ट्वेंटी है, ठीक जी सर। सर दोनों की फेयर वैल्यू आइडेंटिफाई हो पा रही है। अब यहाँ पे सर ए एस टेन कहता है व्हाट यू सरेंडर, हमने कहा जी कार ए सरेंडर की है, कहता है अगर दोनों की फेयर वैल्यू आइडेंटिफाई हो पा रही ना, तो जो असेट आपने सरेंडर की है, अगर दोनों की फेयर वैल्यू आइडेंटिफाई हो पा रही है और ट्रांजैक्शन में कमर्शियल सब्सटेंस है, तो जो सर असेट आपने सरेंडर की है ना, उसकी फेयर वैल्यू आप क्या करेंगे सर, कंसिडर करेंगे, प्रायोरिटी देंगे, ठीक जी सर। सर दोनों की फेयर वैल्यू आइडेंटिफाई हो पा रही, लेकिन कार बी की फेयर वैल्यू मोर रिलायबल है। जब मोर रिलायबल है सर फिर तो क्वेश्चन ही खत्म हो गया, फिर तो जिस भी असेट की मोर रिलायबल वैल्यू सर उसी को कंसिडर करेंगे। अगर दोनों की फेयर वैल्यू सर इक्विवेलेंट है, इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट रिलायबल है, या दोनों की मोर रिलायबल है, फिर सर जो असेट आपने सरेंडर की उसकी फेयर वैल्यू। डिफरेंस सर कहाँ पे आएगा, पीएनएल अकाउंट के अंदर, ठीक जी सर। अगर हमने कोई कैश पे किया, कैश रिसीव किया सर, तो उसको हम क्या करेंगे सर, टू बैंक या आपका बाई बैंक, मतलब bank account debit, difference sir आपका पीएनएल अकाउंट में आ जाएगा, ठीक जी सर। चले जी सर। सो बात की एक बात क्या कि अगर हमने कैश पे किया है, कैश रिसीव किया सर, हम उसको एडजस्ट कर लेंगे सर। एंट्री में कैश आएगा टू या बाई, ठीक है सर, कार की वैल्यू आ जाएगी और ये आपका डी रिकॉग्नाइज अमाउंट आ जाएगा, डिफरेंस सर आपका पीएनएल अकाउंट के अंदर चला जाएगा, ठीक जी सर। अगर क्वेश्चन में सर क्वेश्चन साइलेंट है कमर्शियल सब्सटेंस के बारे में, तो जनरली हम मान के चलते हैं कि कमर्शियल सब्सटेंस है, एक्सेप्ट इन केस सर जहां पे क्वेश्चन आपको सिचुएशन बना के दे दो और पूछे कि बताइए इसमें कमर्शियल सब्सटेंस है या नहीं, ठीक जी सर। चले हाँ जी आइए इलस्ट्रेशन नंबर सिक्स पहुंचेंगे जल्दी से। देखिए क्या लिखते हैं, entity A exchange land with a book value of ten lakh. Sir entity A के पास लैंड है जिसकी बुक वैल्यू सर कितनी है, टेन लाख है। तो सर देखिए टू लैंड आ जाएगी टेन लाख से, डी रिकॉग्नाइज कर देंगे, ठीक जी sir. For cash twenty lakh and a plant and machinery valued at twenty five lakh. Sir उसने कैश एक्वायर किया ट्वेंटी लाख का और ट्वेंटी फाइव लाख की sir plant and machinery acquire की, ठीक जी सर। अब सर देखिए कैश को तो हम रिकॉर्ड करें ही करेंगे, क्योंकि मैंने आपको बताया कि जो भी कैश आएगा या कैश जाएगा सर उसे हम अकॉर्डिंगली डेबिट या क्रेडिट कर लेंगे, ठीक। कैश अकाउंट डेबिट ट्वेंटी लाख से, ठीक जी सर। अब प्लांट एंड मशीनरी को सर कितनी वैल्यू पर रिकॉर्ड करेंगे, सबसे पहले चेक करेंगे कि सर क्या कमर्शियल सब्सटेंस है। What will be the measurement cost of the asset receive, consider that the transaction has commercial substance है। सेकंड, क्या फेयर वैल्यू आइडेंटिफाई हो पा रही है सर। अब यहाँ पे देखिए सर क्वेश्चन में ना ये नहीं बताया कि फेयर वैल्यू आइडेंटिफाई हो पा रही, तो हम एक एजम्पशन ले लेंगे कि जो प्लांट एंड मशीनरी है इसकी फेयर वैल्यू ट्वेंटी फाइव लाख है। अगर इसकी फेयर वैल्यू ट्वेंटी फाइव लाख है, इसका मतलब क्या है सर, फिर हम इस पर रिकॉर्ड कर लेंगे। देखिए अगर ट्रांजैक्शन में कमर्शियल सब्सटेंस है और असेट सरेंडर या असेट ऑब्टेन किसी एक असेट की फेयर वैल्यू दे रखी है तो उसी को कंसिडर कर लेंगे। दोनों असेट की फेयर वैल्यू दे रखी तो जो असेट हमने सरेंडर की है सर उसकी फेयर वैल्यू को हम कंसिडर करेंगे। अगर sir more reliable asset obtained की फेयर वैल्यू फिर उसको कंसिडर करेंगे, ठीक जी सर। नेट स्टोरी सर यही आती है, ठीक। चले हाँ जी। अब सर इसका मतलब क्या है कि जो हमारे पास लैंड है सर वो टोटल फोर्टी फाइव लाख की चली गई, तो थर्टी फाइव लाख का सर क्या हो गया, गेन हो गया, to P and L account thirty five lakh से।
Balancing figure. <clears throat> Illustration number 7, entity A exchange car X with a book value of 13 lakh. Sir entity A ने क्या किया, एक्सचेंज की कार एक्स जिसकी बुक वैल्यू सर कितने से है आपका 13 लाख से, टू कार एक्स 13 लाख, ठीक जी sir. And a fair value 1325 for cash 15,000 and car Y which has a fair value 1310, ठीक जी सर। अब सर यहाँ पे देखिए जो हमने असेट सरेंडर की है उसकी फेयर वैल्यू 1325 है जिसमें कैश सर 15,000 अपने पास आ गया है और सर एक कार वाई आ गई है जिसकी फेयर वैल्यू 1310 है, ठीक जी सर। अब एक बार ना आप लिखेंगे नहीं, मेरी बात सुनेंगे। कार वाई सर देखिए अगर मैं कार वाई की बात करूं यहाँ पे सर उसकी फेयर वैल्यू कितनी है 1310 है, और वैसे आइडेंटिफाई करें सर देखिए कार एक्स की फेयर वैल्यू कितनी है 1325 माइनस सर 15,000 का कैश 1310 आ गया। सर अगर मान लो अमाउंट टैली नहीं होता तो हम किसको कंसीडर करते हैं, मैं आपको बता दूं सर जो कार एक्स हमने सरेंडर की है उसकी फेयर वैल्यू कंसीडर करते। अगर सर क्वेश्चन ये ना बोलता कि more reliable sir car Y की वैल्यू, ठीक जी सर। अब अगर इस क्वेश्चन में कॉमर्शियल सब्सटेंस होता तो हम क्या करते सर 1310 के हिसाब से रिकॉर्ड कर लेते हैं और सर डिफरेंस अपना पीएनएल अकाउंट में आ जाता, ठीक जी सर। अगर कॉमर्शियल सब्सटेंस नहीं है तो फिर हम लोग क्या करते हैं सर, सर जो असेट हमने सरेंडर की है उसके कैरिंग अमाउंट पे एडजस्ट, अ, उसके कैरिंग अमाउंट पे सर क्या करेंगे रिकॉर्ड करेंगे। हाँ अगर कोई कैश पे या कैश रिसीव होता है सर उसे एडजस्ट कर लेंगे, ठीक जी सर। देखिए आगे क्या लिखता है, the transaction lacks commercial substance, मतलब ट्रांजैक्शन में सर कमर्शियल सब्सटेंस नहीं है, as the company cash flow are not expected to change as a result of the exchange, क्योंकि sir company cash flow change नहीं होंगे इस एक्सचेंज की वजह से, ठीक। It is in the same position as it was before the transaction, sir जैसा ट्रांजैक्शन से पहले था ये सेम पोजीशन में रहेगी। What will be the measurement cost of the asset received, तो सर हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे सर 13 लाख माइनस 15,000, ठीक, 12,85,000, ठीक। चले हाँ जी सर, चलिए आगे बढ़ते हैं सर। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो इलस्ट्रेशन नंबर सर आपका 8 और 9 आ गया है। सर ये इलस्ट्रेशन ना मैं आपको थोड़ा रुक के कराऊंगा क्योंकि मैं पहले ना एक रिप्लेसमेंट का कॉन्सेप्ट डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा सही वक्त आने पे, उसके बाद सर इन इलस्ट्रेशन के ऊपर हम लौट के आएंगे, ठीक है। तो अभी एक काम करते हैं, अभी पेंडिंग रख लेते हैं। चलें जी सर, इलस्ट्रेशन नंबर 10 देखिए सर, हम प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को इनिशियली कैसे रिकॉर्ड करते हैं सर? कॉस्ट प्राइस पे, ठीक जी सर। अब कॉस्ट को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं सर? डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट हमने डिस्कस कर लिए, डिफरेंट डिफरेंट केस डिस्कस कर लिए, ठीक जी सर। सर सब्सिक्वेंटली हम उसे कैसे रिकॉर्ड करेंगे? कहते हैं सर सब्सिक्वेंटली हम उसे रिकॉर्ड करेंगे सर आइदर कॉस्ट मॉडल और रिवैल्यूएशन मॉडल, ठीक जी सर। सर एंटिटी के पास चॉइस है, वो चाहे तो कॉस्ट मॉडल अडॉप्ट कर सकती है, रिवैल्यूएशन मॉडल अडॉप्ट कर सकती है, ठीक जी सर। सर एंटिटी जो भी मॉडल अडॉप्ट करेगी सर यहाँ पे उसे क्या करना पड़ेगा, अपनी अकाउंटिंग पॉलिसी डिस्क्लोज करनी पड़ेगी और सर उसे क्लास ऑफ असेट ऐसा करना पड़ेगा। अब ये क्लास ऑफ असेट का मतलब क्या है, मेरी बात सुनिए ध्यान से ना। हमारी सर एक कंपनी है, ठीक है जी सर, उसके पास सर टेन बिल्डिंग है, बहुत बढ़िया सर, ट्वेंटी एसी है, बहुत ही बढ़िया सर, थर्टी मान लेते हैं चेयर है। कोई भी ऐसी असेट जिसका नेचर और यूज सिमिलर है उसे हम एक क्लास ऑफ असेट बोलेंगे, ठीक जी सर। कोई भी ऐसी असेट जिसका यूज और नेचर सर क्या है, सिमिलर है, उसे हम सर क्या बोलेंगे, एक क्लास ऑफ असेट बोलेंगे, ठीक जी सर। अच्छा, अब आप अगर चाहो तो एक क्लास ऑफ असेट पे कॉस्ट मॉडल लगा सकते हो और एक क्लास ऑफ असेट पे सर आप रिवैल्यूएशन मॉडल लगा सकते हो। जो भी आप मॉडल लगाएंगे sir class of asset wise लगाना पड़ेगा और as a accounting policy disclose करना पड़ेगा, ठीक जी सर। सर हमारे पास बिल्डिंग है, इसमें से सर सिक्स बिल्डिंग है सर अपनी रेजिडेंशियल और फोर बिल्डिंग है सर इंडस्ट्रियल। अब सर अगर आप देखेंगे तो जो रेजिडेंशियल बिल्डिंग है उसका यूज और जो रेजिडेंशियल, अ, बिल्डिंग है सर उसका यूज और जो इंडस्ट्रियल बिल्डिंग है सर उसका यूज दोनों अलग है। तो क्योंकि दोनों का सर यूज अलग है, नेचर अलग है, तो सर ये क्या बन जाएंगी सर, आपका डिफरेंट क्लास बन जाएंगी। तो मैं चाहूँ तो सर इसके ऊपर क्या लगा सकता हूँ, रिवैल्यूएशन मॉडल, इसके ऊपर कॉस्ट मॉडल या वाइस वर्सा। चले जी सर आइए, illustration number ten. Entity A is a large manufacturing group. Entity A sir एक लार्ज मैन्युफैक्चरिंग ग्रुप है। It owns a number of industrial building. Sir इसके पास ना अपनी बड़ी सारी इंडस्ट्रियल बिल्डिंग है, such as factory and warehouse and office building in several capital city. अब यहाँ पे देखिए सर, जो फैक्ट्री बिल्डिंग है सर वो अपने आप में एक अलग क्लास होगी, वेयर हाउस है सर अपने आप में वो एक अलग क्लास होगी, और सर ऑफिस बिल्डिंग अपने आप में एक अलग क्लास होगी, ठीक जी sir. The industrial building are located in industrial zone, whereas the office building are in central business district of the city, ठीक है। Entity A management want to apply the revaluation model as per AS 10 to the subsequent measurement of the office building, but continue to apply the historical cost model to the industrial building. Sir अगर वो ऑफिस बिल्डिंग पे कौन सा मॉडल लगाना चाह रहा है सर, रिवैल्यूएशन मॉडल, तो वो ऐसा कर सकता है, लेकिन उसे क्या करना पड़ेगा सर, जितनी भी ऑफिस की बिल्डिंग है सब पे सर फिर क्या करना पड़ेगा, रिवैल्यूएशन मॉडल लगाना पड़ेगा, ठीक जी sir. State whether it, uh, this is acceptable under AS 10, बिल्कुल sir. However all the property within the class of office building must be carried at revalued amount, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सर देखिए डेप्रिसिएशन बेसिकली क्या होता है, ये थोड़ा से पॉइंट डेप्रिसिएशन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए डेप्रिसिएशन बेसिकली क्या है सर, सर मैंने एक मशीन परचेज की टेन लाख की, ठीक है सर, यहाँ पे परचेज की, ठीक है, कितने की, टेन लाख की। सर मैं उस मशीन को फाइव ईयर तक यूज करूँगा, कितने साल तक यूज करूँगा, फाइव ईयर तक, ठीक जी sir. After five year sir estimated scrap value जो होगी उस मशीन की सर वो टू लाख होगी, कितनी होगी, टू लाख, ठीक जी सर। सर यहाँ पे इसका डिफरेंस आ गया एट लाख, इसे हम बोलते हैं डेप्रिसिएबल अमाउंट। क्या बोलते हैं, डेप्रिसिएबल अमाउंट, ठीक जी सर। डेप्रिसिएशन बेसिकली है क्या, कहता है सिस्टमेटिक एलोकेशन है किसका, डेप्रिसिएबल अमाउंट का, जिसे हम कैलकुलेट करेंगे कैसे, cost minus estimated scrap value, ठीक है, over the useful life of the asset. मान लो सर यहाँ पे जो यूजफुल लाइफ ऑफ असेट है आपकी फाइव ईयर है, तो हम इसे क्या करेंगे सर, फाइव ईयर में एलोकेट करेंगे, ठीक जी सर। अब सर हम इसे फाइव ईयर में कैसे एलोकेट करेंगे सर, क्या हम इसे इक्विवेलेंट एलोकेट करेंगे या सर स्टार्टिंग में डेप्रिसिएशन ज़्यादा होगा या कोई और मेथड। सर ए एस टेन ना किसी भी मेथड को स्पेसिफाई नहीं करता। ए एस टेन ये कहता है, देखिए आपने एसेट को यूज किया होगा, हाँ जी, अब आपने उसे यूज करके बेनिफिट ड्राइव किए होंगे, हाँ जी, आप जिस वे से जिस पैटर्न से बेनिफिट ड्राइव करते हैं आप उसी पैटर्न से क्या करेंगे सर, डेप्रिसिएबल अमाउंट को एमोटाइज कर देंगे over the useful life of the asset, ठीक जी सर। सर असेट की एक इकोनॉमिक लाइफ होती है, एक यूजफुल लाइफ होती है, ठीक जी सर। दोनों में क्या फर्क है, इस कॉन्सेप्ट को मैं थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करूंगा, डेप्रिसिएशन के कॉन्सेप्ट को, ठीक जी सर। इकोनॉमिक लाइफ और यूजफुल लाइफ में क्या डिफरेंस है, एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं। आपने और मैंने एक मोबाइल परचेज किया, सेम कंपनी का मोबाइल परचेज किया, ठीक जी सर। हम दोनों ने कंपनी से पूछा कि कंपनी इसकी लाइफ जनरली कितने साल होती है, कंपनी ने बोला five years, this is called economic life, ठीक जी सर। अब सर आप मोबाइल को ज़्यादा यूज करते हो, मैं थोड़ा लिमिटेड यूज करता हूँ, ठीक जी सर। सर मेरे पास जो मोबाइल है इस तरह का, वो जनरली एट ईयर चलता है, और आपके पास मोबाइल है सर, आप तो चाहो तो टू ईयर में रगड़ दो, लेकिन क्या करें थोड़ा सा पढ़ाई भी करनी है, ठीक, इसलिए आप उस मोबाइल को सर तीन साल यूज करते हैं, ठीक जी सर। तो आप बताइए हमें जो डेप्रिसिएशन लगाना चाहिए क्या फाइव ईयर के हिसाब से लगाना चाहिए या यूजफुल लाइफ के हिसाब से? सर यूजफुल लाइफ के हिसाब से। क्यों? क्योंकि सर हम असेट को यूज करके जो बेनिफिट ड्राइव करेंगे सर वो यूजफुल लाइफ के हिसाब से करेंगे, ठीक जी सर। तो डेप्रिसिएशन हमेशा यूजफुल लाइफ के हिसाब से सर क्या होता है सर, चार्ज होता है, ठीक जी सर। चले हाँ जी। ए एस टेन ये कहता है भैया मैं आपको कोई मेथड नहीं बताऊंगा। ए एस टेन क्या कहता है, मैं आपको कोई भी मेथड नहीं बताऊंगा डेप्रिसिएशन का। आप बस इस बात का ध्यान रखना कि डेप्रिसिएशन एक सिस्टमेटिक एलोकेशन है किसका, डेप्रिसिएबल अमाउंट का, जिसे कैलकुलेट करते हैं cost minus estimate scrap value over the useful life of asset. Useful life of asset का मतलब है कि कितने ईयर तक आप असेट को यूज करेंगे या फिर उससे आप कितने यूनिट प्रोड्यूस करेंगे, ठीक जी सर। सर देखिए प्रोडक्शन ऑफ यूनिट मेथड को सबसे बेस्ट माना गया क्योंकि वो यूसेज के बेस पे है, ठीक जी सर। जैसे मान लो मैं एक मशीन को सर पांच साल यूज करता हूँ, तो पांच साल में मैं जितनी यूनिट प्रोड्यूस करूँ सर उसके हिसाब से मैं क्या करूँ, डेप्रिसिएशन चार्ज कर लूंगा, ठीक जी सर।
लेकिन सर टाइम के हिसाब से सर दो मेथड है आपका, जैसे W D method, S L M method है। अगर मैं सर असेट से बेनिफिट स्टार्टिंग में ज़्यादा यूज करता हूँ, ड्राइव करता हूँ सर, मैं स्टार्टिंग में डेप्रिसिएशन ज़्यादा चार्ज करूंगा, और अगर मैं sir equivalent sir benefit drive कर रहा हूँ सर मैं क्या करूँगा, इक्विवेलेंट डेप्रिसिएशन चार्ज कर लूंगा, ठीक जी सर। बात सुनिए ध्यान से, हमारे पास ना एक हवाई जहाज है सर, बहुत बढ़िया। अब सर जो हवाई जहाज की बॉडी है ना सर, उसकी लाइफ मान लो फिफ्टी ईयर्स है, ठीक है सर। और सर जो इंजन है उसकी लाइफ सर थर्टी ईयर्स है, ठीक है सर। और सर जो चेयर वगैरह है सर उसकी लाइफ सर मान लेते हैं सेवन ईयर है। अब मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है कि हवाई जहाज को एक कंपनी डेप्रिशिएट कैसे करेगी, कितने साल में करेगी, फिफ्टी ईयर, थर्टी ईयर या सेवन ईयर? अगर फिफ्टी ईयर के हिसाब से डेप्रिसिएशन लगाएगी तो सर इनका डेप्रिसिएशन गलत आ जाएगा, थर्टी ईयर के हिसाब से डेप्रिसिएशन चार्ज करेगी तो सर इस पे डेप्रिसिएशन सर पूरा चार्ज नहीं होगा और इस पे सर गलत डेप्रिसिएशन आ जाएगा, ठीक जी सर। तो क्या किया जाए, ए एस टेन ये कहता है कि डेप्रिसिएशन पर्पज के लिए आप क्या करेंगे सर, असेट को कंपोनेंट में तोड़ देंगे, ठीक जी सर। अब कंपोनेंट के रिगार्ड में सर दो तीन बातें प्यारी प्यारी। सबसे पहले कंपोनेंट की कॉस्ट कैसे कैलकुलेट करेंगे, कहता है टोटल असेट की जो कॉस्ट है उसे आप क्या करेंगे, कंपोनेंट की फेयर वैल्यू में एलोकेट कर दो, बहुत बढ़िया। सेकंड, हर कंपोनेंट का एस्टिमेटेड स्क्रैप वैल्यू और यूजफुल लाइफ आइडेंटिफाई करके सर डेप्रिसिएशन चार्ज कर लो, ठीक जी सर। एक बात का ध्यान रखेंगे कि जैसे मान लो हमारे पास एक असेट है सर, उसके तीन मेजर कंपोनेंट है, लेकिन उसके कुछ पार्ट फिर भी बच जाते हैं, तो सर अब वो एक तरीके से मेजर पार्ट तो है नहीं, ठीक, तो सर हम उसे एक बाकी पार्ट को एक सेपरेट कंपोनेंट मान लेंगे, ठीक है जी सर। चले हाँ जी, अगर डेप्रिसिएशन के मेथड में चेंज आता है सर इसका इंपैक्ट हम प्रोस्पेक्टिव बेस पे लेंगे, इसे हम चेंज इन अकाउंटिंग एस्टिमेट मानेंगे, ठीक जी सर। सर अगर आप डेप्रिसिएशन के रिगार्ड में पॉइंट देखेंगे तो डेप्रिसिएशन सर किस किस के बेस पे चार्ज होता है, कॉस्ट या रिवैल्यूड अमाउंट के बेस पे, estimate scrap value, estimate useful life, ठीक है जी सर। ये तीन फैक्टर होते हैं। नहीं सर मेथड भी तो होता है, मेथड होता है इसको हम कैसे यूज करेंगे असेट को, उसको ड्राइव करना डेप्रिसिएशन को, दैट इज कॉल्ड मेथड, ठीक जी सर। तो तीन फैक्टर हैं, अगर इन तीनों फैक्टर को हम क्या, अगर इन तीनों फैक्टर में सर कोई भी चेंज आता है, हम लोग क्या करेंगे सर, तीनों फैक्टर को रिव्यू करेंगे ईयर एंड पे, और अगर कोई भी इनके अंदर चेंज आता है तो हम चेंज इन अकाउंटिंग एस्टिमेट मानेंगे और उसका इंपैक्ट सर कैसे लेंगे, प्रोस्पेक्टिव बेस पर लेंगे, ठीक जी सर। सर डेप्रिसिएशन लगना कब बंद होगा सर, जब हम असेट को हेल्ड फॉर सेल रख देते हैं, ठीक जी सर, रिटायर करके हेल्ड फॉर सेल रख देते हैं, ठीक जी सर। या फिर सर जो एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू है वो सर आपका कैरिंग अमाउंट से ज्यादा, ठीक जी सर। अगर मैं असेट को सिर्फ रिटायर कर देता हूँ, ठीक जी सर, और सर हेल्ड फॉर सेल नहीं रखता सर, उसके ऊपर डेप्रिसिएशन फिर कंटिन्यू रहेगा, एक्सेप्ट इन केस सर जब मैं हंड्रेड परसेंट असेट डेप्रिशिएट हो चुकी है, या फिर सर आपका प्रोडक्शन ऑफ यूनिट मेथड, तो वहां पे नील डेप्रिसिएशन आ जाएगा, ठीक जी सर। चलिए बेटा बहुत सारी बातें हैं डेप्रिसिएशन की, मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी, ठीक। Entity A has a policy of not providing for depreciation on PP capitalize in the year. एक बात और सर, जिस दिन असेट रेडी टू यूज हो जाएगी सर, हम उस डेट से सर क्या करें, डेप्रिसिएशन चार्ज करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक जी sir. Entity A has a policy of not providing for depreciation on PP capitalized in the year until the following year, but provide a f-, uh, for a full year depreciation in the year of disposal of an asset. Is this acceptable? बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं सर, क्योंकि जिस डेट से sir asset ready to use हो जाएगी हम लोग क्या करेंगे सर, डेप्रिसिएशन चार्ज करना स्टार्ट कर देंगे, और जिस डेट पे सर असेट को डिस्पोज करेंगे उस डेट तक का डेप्रिसिएशन आएगा, ठीक। चलें जी सर, आइए आगे बढ़ते हैं। Illustration number 12, entity A purchased an asset on 1st January X1 for rupees 1 lakh and the asset had an estimate useful life of 10 year and a residual value of nil, ठीक जी सर। सर एंटिटी ए ने क्या किया, एक असेट परचेज की कितने की, 1 लाख की, ठीक है sir. Estimate useful life sir आपका 10 ईयर है, बिल्कुल ठीक है। रेजिडुअल वैल्यू सर नील है, ठीक जी sir. On 1 January X five sir आपका 4 ईयर के बाद X one, X two, X three, X four, four year के डेप्रिसिएशन चार्ज हो चुका होगा 40,000 से, और सर आपका 60,000 कैरिंग अमाउंट आ रहा होगा, ठीक जी sir. On 1 January X five the director review the estimated life and decide that the asset will be probably be useful for further 4 year. Sir director ने रिव्यू किया एस्टिमेट लाइफ को, डिसाइड किया कि सर जो आपका असेट है सिर्फ 4 ईयर लाइफ बची हुई है, तो 15,000 डेप्रिसिएशन आ जाएगा आगे से। सर अब रेट्रोस्पेक्टिव का मतलब क्या होता है कि हम शुरू से जाएँगे और यहाँ पे सर 8 ईयर के हिसाब से, क्योंकि 4 ईयर लाइफ जा चुकी है और 4 ईयर बची हुई है, डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करेंगे, इसे बोलते हैं रेट्रोस्पेक्टिव। प्रोस्पेक्टिव का मतलब क्या होता है कि जो हो चुका हो चुका, इसको आगे कंसीडर करके सर डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे, ठीक जी सर। चलिए आपका डेप्रिसिएशन सर 10,000 आ गया और ये 15,000 आ गया, ठीक जी सर। चलिए entity B construct a machine for its own use. Construction is completed on 1st November, but the company does not begin until the machine using the machine until 1st March. Sir हम लोग डेप्रिसिएशन सर 1st नवंबर से चार्ज करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक जी सर। कमेंट सर जब असेट रेडी टू यूज होती, ठीक। चलिए a property costing rupees 10 lakh is bought in X one, ठीक है। Its estimate total physical life is 50 year. Sir जो इसकी एस्टिमेटेड फिजिकल लाइफ सर वो कितनी है, 50 ईयर है, ठीक है। However, the company consider it likely that it will be, uh, it will sell the property after 20 year. तो सर हम लोग जो डेप्रिसिएशन चार्ज करते हैं वो यूजफुल लाइफ के हिसाब से, क्योंकि मैं सर 20 ईयर असेट को यूज करूँगा केवल, ठीक जी सर। तो सर आपका 10 लाख, ठीक। The estimated residual value in 20 year time based on X one price is 10 lakh. Sir अब देखिए आज price 10 lakh, estimated scrap value 10 lakh, life 20 year, nil depreciation आ गया, ठीक जी सर। अगर estimated scrap value sir 9 lakh है तो 1 लाख का अमाउंट आ जाएगा, डिवाइड बाई 20 ईयर, 5000 पर एनम के हिसाब से डेप्रिसिएशन चार्ज हो जाएगा। चलें जी सर बिल्कुल चलते हैं, आइए। Entity B manufacture industrial chemical and use blending machine.
In the production process the output of the blending machine is consistent from year to year and they can be used for different product. अब यहाँ पे देखिए सर जो आउटपुट आ रहा है वो आपका कंसिस्टेंट आ रहा है, इक्विवेलेंट आ रहा है, तो S L M method is the best method. However maintenance cost increase from year to year, कोई बात नहीं सर, अगर मेंटेनेंस कॉस्ट आगे बढ़ रही है तो सर जो असेट के ऊपर हमने ऑलरेडी कॉस्ट कैपिटलाइज की सर उसके ऊपर तो कोई इंपैक्ट आएगा नहीं उसका। And a new generation of the machine with significant improvement over existing machine is available every five year. Sir हर पाँच साल के बाद सर न्यू मशीन आ रही है, ठीक है। Suggest the depreciation method to the management. देखिए सर क्योंकि जो असेट का प्रोडक्शन है वो आपका कंसिस्टेंट है, इक्विवेलेंट है, तो हम लोग क्या करेंगे सर एस एल एम मेथड लगाएँगे। हाँ, जो मेंटेनेंस कॉस्ट इंक्रीज हो रही है सर, आपका न्यू डेवलपमेंट आ रही है, सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट आ रही है मशीन में, तो सर उसको हम कंसिडर करेंगे यूजफुल लाइफ के लिए, ठीक जी sir. Factor such as maintenance cost और technical obsolescence should be considered in determining the blending machine useful life, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ेंगे और इसी के साथ सर इलस्ट्रेशन नंबर हम सिक्सटीन पे पहुंचेंगे, ठीक जी सर। देखिए सर एक कॉन्सेप्ट आता है रिप्लेसमेंट का। होता क्या है सर, मेरे पास एक असेट है, ठीक जी सर। सर उसमें फिजिकल डैमेज आ गया तो मैं इंपेयरमेंट पे जाऊंगा, ठीक जी सर। सर कभी कभी क्या होता है कि जैसे मान लो फिजिकल डैमेज आ गया सेट में, तो जो इंपेयरमेंट होगा ना, तो मैं sir impairment loss as per A S twenty eight charge करूंगा, ठीक जी सर। मैं क्या करूंगा सर, कैरिंग अमाउंट का कंपैरिजन रिकवरेबल अमाउंट के साथ करूंगा, ठीक जी सर। लेकिन सर कभी कभी क्या होता है कि जैसे असेट में फिजिकल डैमेज आ गया या असेट सर चोरी होगी, ठीक जी सर, तो सर मैंने क्या कर रखा है उसका इंश्योरेंस करा रखा है और रिप्लेसमेंट पॉलिसी ले रखी है। रिप्लेसमेंट पॉलिसी का मतलब क्या है कि मेरे को न्यू असेट मिल जाएगी, ठीक जी सर। यहाँ पे दो तीन बातें समझने वाली है। देखिए अगर रिप्लेसमेंट पॉलिसी है तो मेरी असेट तो सर जाएगी तभी तो न्यू असेट आएगी जी सर। तो मैं क्या करूँगा सर, जो डी रिकॉग्निशन करूंगा ना सर वो एज पर ए एस टेन करूंगा, ठीक जी सर। सेकंड सर जो न्यू असेट मेरे पास आएगी सर मैं उसे रिकॉर्ड केवल तभी कर पाऊंगा सर जब सर मेरे पास इस बात की वर्चुअल सर्टेनिटी आ जाएगी कि मेरे को न्यू असेट मिल जाएगी। सर ये एक तरीके से रिइंबर्समेंट का केस हो गया, ए एस ट्वेंटी नाइन लग जाएगा और ए एस ट्वेंटी नाइन ये कहता है कि वर्चुअल सर्टेनिटी के केस में सर आप उसे रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। अब सर मुद्दा उठता है कि मैं उसे कितनी वैल्यू पर रिकॉर्ड करूँ, तो यहाँ पे सर ए एस टेन ये कहता है कि सर जो न्यू असेट आपको रिप्लेसमेंट मिलेगी ना उसकी फेयर वैल्यू सर हम लोग क्या करेंगे, इनिशियल कॉस्ट मान लेंगे, ठीक। चले हाँ जी आइए। Entity A carried plant and machinery in its books at rupees two lakh, these were destroyed in a fire, ठीक है। The asset were insured new for old and were replaced by the insurance company with the new machine that cost rupees twenty lakh, ठीक जी सर। सर एंटिटी ए के पास एक टू लाख की प्लांट एंड मशीनरी है, these were destroyed in a fire, sir ये फायर में डेस्ट्रॉयड होगी थी। The asset were incurred new for old and were replaced by the insurance company with the new machine that cost rupees twenty lakh, ठीक है। The machine were acquired by the insurance company and the company did not receive twenty lakh as cash compensation. State how entity should account for the same. Sir decapitalise करेंगे सर, पीएनएल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे अमाउंट को as per A S ten, capitalise sir amount को कर देंगे सर फेयर वैल्यू को, और तो कब करेंगे सर, जब इस बात की वर्चुअल सर्टेनिटी आ जाएगी, ठीक है। Receivable should be measured at fair value of the asset that will be provided by the insurer. चलिए सर दो इलस्ट्रेशन अपनी अपने पेंडिंग है, बिल्कुल पेंडिंग है सर, वो आप कब कराओगे? सही वक्त आने पे कराएंगे, ठीक जी सर। आइए MCQ मैं बाद में कवर कराऊंगा, पहले आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन कवर कराता हूँ, ठीक जी सर। चलिए जल्दी से आप क्या करेंगे, पेज नंबर सर 5.64 पे पहुंचेंगे, practical question number 12। With reference to AS 10 revised, classify the item under the following head. Purchase price बताना सर आपने, ठीक है, डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट बतानी, और सर कॉस्ट जो आपका कैरिंग अमाउंट ऑफ पीपी का पार्ट नहीं बनेगी। मेरी बात सुनिए सर, परचेज प्राइस मतलब जो आपका डायरेक्ट परचेज प्राइस, ठीक जी सर। डायरेक्ट कॉस्ट का मतलब क्या है कि परचेज प्राइस के अलावा जो आप डायरेक्ट कॉस्ट कैपिटलाइज करेंगे और कौन सी कॉस्ट का आप कैपिटलाइज नहीं करेंगे, ठीक। Import duty and non refundable purchase tax, sir ये देखिए सर हम लोग क्या करते हैं सर, परचेज प्राइस के साथ इसे कंसिडर करते हैं, ठीक जी sir. Initial delivery and handling cost direct cost second point में आ जाएगी। इनिशियल ऑपरेटिंग लॉस सर हम इसे कंसिडर नहीं करेंगे, थर्ड पॉइंट में आ जाएगी। Cost incurred while an item capable of operating in the manner intended by the management has yet to be brought into use. Sir मतलब असेट रेडी है लेकिन सर उसे यूज में लाने के लिए भी हमें क्या करना, खर्चा करना सर। तो इसका मतलब सर क्या है आपका असेट रेडी टू यूज के बाद हम खर्चे का अप्लाई नहीं करते, और is operated at less than full capacity sir third आ जाएगा। Trade discount and rebate sir इस पे फर्स्ट आ जाएगा। अब यहाँ स्टूडेंट कहते हैं सर फर्स्ट कैसे आ जाएगा, मैंने कहा क्यों सर, इससे तो परचेज प्राइस रिड्यूस हो जाएगा। चलो एक काम करते हैं, डिस्कस कर लेते हैं। सर मैंने 1 लाख का एक लैपटॉप परचेज किया, मैंने उससे पूछा भाई साहब कोई डिस्काउंट, उसने कहा साहब कितने लैपटॉप परचेज करोगे, मैंने कहा 2, उसने कहा 95,000 का लग जाएंगे, ठीक है जी सर। तो सर मैंने क्या किया, 2 लाख तो ग्रोस अमाउंट आ गया। अब सर उसने मेरे को 5,000 पर लैपटॉप डिस्काउंट दे दिया, तो ये जो 10,000 का अमाउंट है सर, क्या ये मेरी डायरेक्ट कॉस्ट है? ना सर, इससे तो हम परचेज प्राइस रिड्यूस करेंगे, यही मैं कह रहा हूँ, परचेज प्राइस में ही इसका इंपैक्ट आ जाएगा। बस ये है कि इससे रिड्यूस हो जाएगा परचेज प्राइस, ठीक जी सर। कॉस्ट ऑफ रीलोकेटिंग और रीऑर्गेनाइजिंग पार्ट और all of the operation of an enterprise. Sir अगर हम एंटरप्राइज के ऑपरेशन को सर रीलोकेट करते हैं तो सर उसे हम कभी कॉस्ट का पार्ट नहीं मानते। Installation and assembly cost sir direct cost है। Administrative and other general overhead sir ये कभी भी कॉस्ट का पार्ट नहीं मानी जाएगी, ठीक जी sir. ABC Limited is installing a new plant at its production facility, it has incurred these cost, ठीक जी सर। अपना 4 पॉइंट पे ये मेंशन कर देना कि ये जो खर्चे हैं ये असेट के रेडी टू यूज के बाद के हैं, ठीक जी सर। अच्छा, ABC Limited is installing a new plant at its production facility, it has incurred these cost. Please advise ABC Limited on the cost that can be capitalized आपका in accordance with AS 10, ठीक जी sir. Cost of the plant sir capitalise हो जाएगा, initial delivery and handling cost sir capitalise हो जाएगा, cost of site preparation sir capitalise हो जाएगा, consultant use for advice on the acquisition of the plant sir capitalise हो जाएगा, interest charge paid to supplier for plant deferred credit sir ये आपका पी एंड अकाउंट में चला जाएगा क्योंकि सर असेट हमने एक्वायर कर रखी है। प्राइमा फेसी सर ये आपका क्वालिफाई एसेट नहीं है, ठीक जी सर। एस्टिमेटेड डिसमेंटलिंग और बाकी मैंने डिटेल में इसके बारे में डिस्कस कर रखा ए एस आपके 16 में, तो ए एस 16 प्लीज एक बार आप रेफर कर लेना, वो lecture 1 में ही हमने डिस्कस किया था, ये आज lecture 2 है, ठीक जी sir. Estimated dismantling cost to be incurred after 7 year. Sir देखिए 7 ईयर के बाद सर जो हम लोग कॉस्ट इनकर्ड करेंगे, बल्कि यहाँ पे ना प्रेजेंट वैल्यू ऑफ लिखेंगे आप ना, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ, ये प्रेजेंट वैल्यू सर, ठीक जी sir. Operating loss sir consider नहीं करेंगे, ये सर प्रेजेंट वैल्यू लिख लेंगे प्लीज ना। चलें आगे जी सर, आइए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन 14 बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बल्कि मैं एक काम करता हूँ इस क्वेश्चन से पहले कॉन्सेप्ट और रिवाइज करा देता हूँ। देखिए जब हम प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को रिवैल्यू करेंगे, ठीक जी सर, तो कैरिंग अमाउंट और रिवैल्यूड अमाउंट का कंपैरिजन करेंगे, ठीक जी सर। सर अगर रिवैल्यूड अमाउंट कम हुआ कैरिंग अमाउंट के कंपैरिजन में तो आपका रिवैल्यूएशन लॉस आएगा, उसे हम पीएनएल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे, ठीक जी सर। अगर रिवैल्यूड अमाउंट ज्यादा हुआ in comparison to carrying amount तो सर रिवैल्यूएशन सरप्लस आएगा, जिसे हम लोग क्या करेंगे सर, रिजर्व एंड सरप्लस के अंदर लेके जाएंगे, ठीक जी सर। तो देखिए क्या होता है, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को हमने आज रिवैल्यू किया, पहले भी रिवैल्यू कर रखा था, तो उस केस में सर क्या होगा, अगर आज गेन है, पहले गेन था, रिवैल्यूएशन रिजर्व में ट्रांसफर, आज गेन है, पहले लॉस था, तो इसका मतलब ये मान के चलेंगे कि जो पुराना लॉस था ना उसकी रिकवरी पहले करेंगे हम लोग, तो to the extent of earlier loss हम लोग क्या करेंगे सर, गेन को ना पी एंड एल अकाउंट में क्रेडिट करेंगे और एक्सेस गेन को सर क्या करेंगे, रिवैल्यूएशन रिजर्व में लेके जाएंगे, ठीक जी सर। सर पहले लॉस था, आज लॉस है, पी एंड एल अकाउंट में चार्ज करेंगे। सर पहले गेन था, आज लॉस है, तो हम लोग क्या करेंगे, to the extent of sir earlier gain हम रिवैल्यूएशन रिजर्व के साथ एडजस्ट करेंगे और बैलेंस लॉस को सर पी एंड एल अकाउंट में चार्ज करेंगे, ठीक जी सर। एक बात का ध्यान रखेंगे कि सर जो रिवैल्यूएशन रिजर्व का बैलेंस है सर हम उसे ना till the date of disposal sir या तो सेम कैरिंग अमाउंट पे रखेंगे या सर एडिशनल डेप्रिसिएशन के बराबर सर उसे रिटेन अर्निंग में ट्रांसफर कर देंगे, ठीक जी sir. Sir on disposal of property plant and equipment जो बैलेंस रिवैल्यूएशन रिजर्व का सर उसे हम रिटेन अर्निंग में ट्रांसफर कर देंगे, अदर इक्विटी में ट्रांसफर कर देंगे एक तरीके से, ठीक है, रिटेन अर्निंग में रिवेन्यू रिजर्व में। A limited purchase machinery for rupees 3000 lakhs, ठीक है। Depreciation was charge at 10% on SLM basis for a useful life of 10 year, ठीक है, तो हर साल सर 300 का डेप्रिसिएशन आ गया। At the end of year 4 sir, 4 year के बाद तो सर आपका 4 ईयर का डेप्रिसिएशन आ जाएगा सर आपका 1200, ठीक जी सर। तो 3000 माइनस सर आपका 1200, तो सर 1800 से सर क्या आ गया आपका कैरिंग अमाउंट आ गया, ठीक जी सर। आगे देखिए क्या लिखता है, at the end of year 4 the machinery was revalued to आपका 2700 lakh and the same was adopted, ठीक है सर। आपने क्या किया, रिवैल्यूएशन मॉडल अडॉप्ट कर लिया और आपका जो मशीनरी थी उसको आपने 2700 पे रिवैल्यू कर दिया, तो 900 का सर आपका रिवैल्यूएशन सरप्लस आ जाएगा रिजर्व एंड सरप्लस में बैलेंस शीट में, ठीक जी सर।
What will be the carrying amount of the asset at the end of the year five and year six, assume no change in the useful life. तो सर हम लोग क्या करेंगे सर, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड को रिमेनिंग सिक्स ईयर के हिसाब से सर डेप्रिशिएट कर देंगे। एक बात का ध्यान रखेंगे सर, जो डेप्रिसिएशन आएगा पूरा पूरा सर रिवैल्यूड अमाउंट पे सर पीएनएल अकाउंट में चार्ज हो जाएगा। तो फोर फिफ्टी माइनस कर देंगे, फोर फिफ्टी माइनस कर देंगे, एटीन हंड्रेड का अमाउंट आ गया। चलें आगे जी सर, बिल्कुल आगे चलते हैं। मैं एक काम करता हूँ, क्वेश्चन आपको ना एक बार सेवनटीन पहले करा देता हूँ, क्योंकि मेरे ना दो क्वेश्चन पेंडिंग है, मेरे को वहां तक भी पहुंचना है, ठीक है जी सर। उन इलस्ट्रेशन को पहले कवर कराना एक बार, फिर बाकी क्वेश्चन आपको कवर कराऊंगा, ठीक है जी सर। बात सुनिए ध्यान से सर। देखिए क्या होता है सर, हमने आज से कुछ ईयर पहले ये एक बिल्डिंग परचेज की थी, ठीक है सर। सर इस बिल्डिंग पे ना ये गेट लगवाया था, ठीक है सर। सर अब हमने क्या किया सर, आज इस गेट को रिप्लेस कर दिया। अगर हम आज इस गेट को रिप्लेस करते हैं तो सर यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा सर, जो हम लोग न्यू गेट लगवाएंगे, जो हम लोग न्यू गेट लगवाएंगे सर उसे करेंगे कैपिटलाइज्ड, ठीक जी सर। और सर जो अपने पास ऑलरेडी गेट था उसे हम क्या करेंगे सर, डीकैपिटलाइज करेंगे, किस पे, एट कैरिंग अमाउंट, ठीक जी सर। अब सर यहाँ पे क्वेश्चन अराइज होता है क्या कि सर मान के चलते हैं कि जब हमने इस बिल्डिंग को बनाया था ना, तब हमने कंपोनेंट अकाउंटिंग नहीं की थी, तब सर इस गेट को हमने अलग से बुक्स में, मतलब यहाँ पे अलग से गेट तो लगा हुआ था लेकिन अलग से बुक्स में रिकॉर्ड नहीं किया था, मतलब हमने एज ए बिल्डिंग रिकॉर्ड कर ली थी और सर अलग से कंपोनेंट सेग्रीगेट नहीं किया था। तो कहता आपको क्या करना पड़ेगा सर, उस केस में भी आपको इस कैरिंग अमाउंट को कैलकुलेट करना पड़ेगा। अब कैसे कैलकुलेट करेंगे, कहता है जिस डेट पे आपने इसे परचेज किया था उस डेट पे जाइए, टोटल अमाउंट को बिल्डिंग में और गेट के अमाउंट में एलोकेट कर दीजिए और गेट के ऊपर आज तक का डेप्रिसिएशन माइनस कीजिए, बिल्डिंग के ऊपर आज तक का डेप्रिसिएशन माइनस कीजिए और गेट का जो कैरिंग अमाउंट आएगा उसे डिकैपिटलाइज कर देंगे, ठीक जी सर। कहता सर अगर मान लो मैनेजमेंट इस पोजीशन में ना हो कि उसे कैलकुलेट कर पाए तो भी सर इस अमाउंट को हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा इरिस्पेक्टिव ऑफ कि मैनेजमेंट उस कंडीशन में है या नहीं, ठीक जी सर। अच्छा अब सर मान लो मैनेजमेंट उस कंडीशन में नहीं है तो हम उसे कैसे कैलकुलेट करेंगे? कहता सर ये बताइए ये आपने बिल्डिंग कब ली थी? हमने कहा जी फाइव ईयर पहले, ठीक है। आज सेम गेट जो आपका पुराना गेट लगा हुआ था, आज ये गेट कितने का आ रहा है? सर वन लाख का। डिस्काउंट फैक्टर कितना? सर वन पॉइंट वन जीरो, इसकी पावर फाइव। तो आप एक काम करेंगे, प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करेंगे फाइव ईयर पहले की, सर ये अमाउंट आ गया सिक्स टू जीरो नाइन टू, ठीक है। तो ये हम कॉस्ट मान लेंगे इस गेट की, इसके ऊपर फाइव ईयर का डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे आज तक का, जो बैलेंस आएगा वो आज का कैरिंग अमाउंट आ जाएगा, ठीक जी सर। और फिर उस कैरिंग अमाउंट को हम क्या करेंगे, डिकैपिटलाइज कर देंगे, और जो न्यू अमाउंट सर हमने इनकर किया उसे हम क्या करेंगे, कैपिटलाइज कर देंगे, और इसे सर क्या करेंगे, डिकैपिटलाइज कर देंगे। दोबारा बोल देता हूँ सर, जो ये कैरिंग अमाउंट आएगा इसे हम क्या करेंगे, डीकैपिटलाइज। डीकैपिटलाइज का मतलब क्या है कि बुक्स में से उसे हटा देंगे एट कैरिंग अमाउंट, और सर इसे क्या करेंगे, न्यू गेट को कैपिटलाइज कर देंगे, ठीक जी सर। अब आप एक काम करेंगे, जो दो इलस्ट्रेशन अपने पेंडिंग है पहले उनके बारे में डिस्कस करते हैं, इलस्ट्रेशन एट और नाइन, ठीक जी सर।
देखिए क्या लिख रहा है illustration 8। What happened if the cost of the previous part inspection was not identified in the transaction in which the item was acquired or constructed? Sir तब भी हमें क्या करना पड़ेगा सर, उसका कैरिंग अमाउंट कैलकुलेट करना पड़ेगा और डी रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। Derecognition of the carrying amount occur regardless of whether the cost of the previous part inspection was identified in the transaction in which the item was acquired or constructed. ठीक जी sir. Illustration number 9. What will be your answer in the above question if it is not practicable for an enterprise? तो सर उस केस में हम लोग क्या करेंगे सर, अदर टेक्निक अपना, अपना लेंगे, अदर टेक्निक यूज कर लेंगे। जैसे सर मैंने यहाँ पे आपको प्रेजेंट वैल्यू का कॉन्सेप्ट बताया। ठीक जी सर। चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सर 17 पे। देखिए क्या लिखता है। Bharat Infrastructure Limited acquired a heavy machinery at a cost of rupees 1000 lakhs. The breakdown of its component is not provided. Sir जब हमने इस मशीन को परचेज किया था उस टाइम इस पर ब्रेकडाउन नहीं था। ठीक। The estimated useful life of the machinery is 10 year. At the end of year 6, the turbine, which is a major component of the machinery, needed replacement as further usage and maintenance was uneconomical. ठीक है, 6 ईयर के बाद सर हमने इसे रिप्लेस किया है। तो सर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो 1000 जी सर, अब सर 10 ईयर यूजफुल लाइफ है, अलग से कंपोनेंट की लाइफ सर नहीं दे रखी तो सेम ईयर मान के चलेंगे। ठीक है जी सर। तो 600 का सर हमने आज तक डेप्रिसिएशन चार्ज कर लिया और 400 का सर अपना कैरिंग अमाउंट आ गया। ठीक जी सर। चलिए, the remainder of the machine is in the good condition and expected to last for the remaining 4 year. The cost of the new turbine आपका कितने सर, 450 लाख से। Give the accounting treatment for the new turbine assuming SLM depreciation and discount rate of 8%। अब ये देखिए सर, हमने आज 450 में सर उसे क्या किया सर, एक्वायर कर लिया, तो सर 450 तो कैपिटलाइज हो जाएगा। अब डी कैपिटलाइज कितने से करेंगे, देखिए सर 450 कॉस्ट आज की है तो 6 ईयर पुरानी कॉस्ट कितनी होगी सर, डिस्काउंट फैक्टर अपना है 8%, तो 1.08 की पावर 6, 450 डिवाइड बाई 1.08 आपका पावर 6, सर 283.58। इट मीन्स क्या कि आउट ऑफ 1000 सर 283.58 कॉस्ट किसकी रही होगी सर, जो सर आपका ये कंपोनेंट जिसको हमने रिप्लेस किया, तो इसमें से हम क्या करेंगे सर, 6 ईयर का डेप्रिसिएशन माइनस कर देंगे। सर डेप्रिसिएशन आ गया आपका 170.15, तो सर कैरिंग अमाउंट आ जाएगी रिप्लेसमेंट असेट का 113.43। ठीक जी सर। तो सर हम लोग क्या करेंगे सर, इसे डीकैपिटलाइज कर देंगे, तो न्यू अमाउंट आपका आ जाएगा सर 113.43। एक अल्टरनेटिव से और इस क्वेश्चन को मैं सोल्व कराऊंगा, 736 आपका 0.57। ठीक जी सर। आइए एक अल्टरनेटिव से और सोल्व करते हैं। देखिए सर असेट की कॉस्ट कितनी थी, 1000। ठीक है सर। सर रिप्लेस पार्ट की कॉस्ट हमने कैलकुलेट की कितनी आई सर, आपका आई है 283.58। तो बैलेंस कॉस्ट 1000 माइनस सर आपका 283.58 सर 716.42। ठीक जी सर। अब कैरिंग अमाउंट कैसे कैलकुलेट करेंगे सर, 716.42, 10 ईयर लाइफ है, 6 ईयर का डेप्रिसिएशन इसमें से माइनस कर देंगे 429.85। तो आपका सर जो other than replace part sir machine है उसका कैरिंग अमाउंट आ जाएगा आज की डेट का, जिस दिन हमने सर रिप्लेस किया कंपोनेंट को, 286 पॉइंट आपका 57। ठीक जी सर। और इसका डेप्रिसिएशन सर हमने माइनस करना है 170.15 से। सर ये बैलेंस आ गया आपका 113.43, इसे सर डिकैपिटलाइज कर देंगे, ये अमाउंट नील आ गया सर। इसमें हम क्या करेंगे, न्यू कंपोनेंट को सर कैपिटलाइज कर देंगे, प्लस 450, 736 पॉइंट आपका 568। तो 568 है तो राउंडिंग ऑफ में 57 आ जाएगा। ठीक, चलें जी सर, चलिए आगे बढ़ते हैं। इलस्ट्रेशन अपने खत्म हो गए थे, क्वेश्चन सर अपने बीच में दो क्वेश्चन अभी होल्ड पे रखे थे। आइए, बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है, एक्सीलेंट क्वेश्चन है दोनों दोनों, एग्जाम के लिए most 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 important question है। ठीक जी sir. Question 15, S limited acquired a machinery for rupees 2 crore 50 lakh, ठीक है, 5 ईयर एगो। सर 5 साल पहले एस ने क्या किया था, एक मशीन परचेज की थी 2 करोड़ 50 लाख की, ठीक है। Depreciation was charge at 10% per annum on S L M basis. Sir जो डेप्रिसिएशन चार्ज हुआ था वो एस एल एम के बेस पे चार्ज हुआ था, ठीक है। यूजफुल लाइफ बीइंग 10 ईयर, ठीक है। At the beginning of year 3, sir 3 year के बिगिनिंग में, इट मीन्स क्या सर, इट मीन्स ये कि हमने 2 ईयर का सर डेप्रिसिएशन इसके ऊपर चार्ज कर लिया होगा, ठीक जी सर। तो आपका 2 ईयर का डेप्रिसिएशन कितने से आएगा सर, 50 लाख से, ठीक जी सर। तो 2 करोड़ का सर कैरिंग अमाउंट आ गया। क्वेश्चन नंबर 15, ये देखिए 2 करोड़ का सर कैरिंग अमाउंट आ गया at the beginning of the third year, ठीक जी sir. At the beginning of the year 3 the machinery was revalued to 3 crore with the surplus on the revaluation being credited to revaluation reserve, ठीक है। 1 करोड़ का सर रिवैल्यूएशन रिजर्व चला गया, 3 करोड़ की सर असेट होगी, ठीक जी sir. Depreciation was provided on the revalued amount after the balance useful life of 8 year, ठीक है, यूजफुल लाइफ में कोई चेंज नहीं है। Machinery was sold in the current year. अब सर ये करंट ईयर कब का मानेंगे, देखिए सर 5 ईयर एगो की बात कर रहा हूँ सर, 5 ईयर एगो की बात कर रहा है और फिर कह रहा है कि 5 साल पहले 3 ईयर के बिगिनिंग में सर ये घटना घटी। अब सर आज ये 3 ईयर का बिगिनिंग है और आज 5 ईयर, तो सर 3 ईयर और हो गए, ठीक जी सर। तो हम लोग क्या करेंगे सर, 3 करोड़ पे 3 ईयर का डेप्रिसिएशन माइनस कर देंगे सर, आपका 8 ईयर यूजफुल लाइफ के हिसाब से सर 1 करोड़ ट्वेल्व लाख फिफ्टी, अ, ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड सर, 1 करोड़ एटी सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड सर आपका कैरिंग अमाउंट आ गया at the end of the fifth year, ठीक जी सर, ये कैरिंग अमाउंट आ गया, ठीक जी सर। अच्छा, अब वो ये कह रहा है कि उसने सर क्या किया, मशीन को बेच दिया दिस अमाउंट पे, ठीक जी सर। तो सर अगर उसने मशीन को इस अमाउंट पे बेच दिया तो सर डिफरेंस आपका लॉस ऑन सेल आ जाएगा, पी एंड एल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे, क्योंकि सर एज पर ए एस टेन जब भी हम प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को सेल करेंगे तो जो भी डिफरेंस होगा सर आपका कैरिंग अमाउंट और सेल प्रोसीड्स का सर उसे हम पी एंड एल अकाउंट के अंदर लेके जाएंगे, ठीक, एक्सेप्ट इन केस सर जहाँ पे हमने एसेट को बेच के वापस लीज पे ले लिया, ठीक जी sir. What will be the treatment if the machinery fetched only forty two fifty, ठीक जी सर। एक बात और सर, जो 1 करोड़ का आपका रिवैल्यूएशन सरप्लस का बैलेंस था उसे हम रिवेन्यू रिजर्व में ट्रांसफर कर देंगे, रिटेन अर्निंग में ट्रांसफर कर देंगे, ठीक जी सर। सर यहाँ पे आपका जो लॉस होगा 4250 पे अगर हम बेचेंगे तो सर आपका जो लॉस है 1 करोड़ 45 लाख का हो जाएगा, ठीक जी सर। दोनों केस में सर हम इसे क्या करेंगे, रिटेन अर्निंग में ट्रांसफर कर देंगे, रिवेन्यू रिजर्व भी बोल देते हैं, ठीक जी sir. Retained earning is the more appropriate word वैसे। चलें जी सर, आइए सबसे बड़ा क्वेश्चन सर इस चैप्टर का स्टडी मटेरियल के हिसाब से और सबसे प्यारा क्वेश्चन, सबसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सर 16 निकालेंगे। देखिए क्या लिखता है, पहले एक बार क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट देख लें। हाँ जी sir, there is no change in the dismantling and site restoration liability during the period of use, ठीक है। You are required to explain how the above transaction would be accounted in accordance with AS 10, मतलब जो जो ट्रांजैक्शन दे रखे सर हमने सबके अकाउंटिंग के बारे में बताना, ठीक जी sir. A limited installed a new plant not a qualified asset at its production facility. इसका मतलब सर क्या है कि जो भी बोरिंग कॉस्ट अगर हम इनकर करेंगे या कोई डेफर्ड पेमेंट के ऊपर इंटरेस्ट है तो सर हम उसे कैपिटलाइज नहीं करेंगे, ठीक जी सर। आपका cost of the plant sir आपका 30 लाख से, initial delivery and handling cost sir 1 lakh capitalise हो जाएगा, capitalise capitalise. Cost of site preparation sir capitalise, consultant fee for advice on the acquisition of the plant sir आपका capitalise, interest charge pay to supplier against deferred credit sir not capitalise, estimated dismantling and site restoration cost sir 50,000 after 10 year, present value sir 30,000, 30,000 से सर कैपिटलाइज, ठीक। ऑपरेटिंग लॉस सर नॉट कैपिटलाइज, ठीक जी सर। आइए एक काम करते हैं सर, यहाँ तक जितनी बातें हमने पढ़ी हैं एक बार उसको सर टिक कर लेते हैं, ठीक जी सर। देखिए इनिशियली हम लोग sir property plant and equipment को कैसे रिकॉर्ड करेंगे सर, कॉस्ट प्राइस पे। 30 लाख सर आपका परचेज प्राइस है, initial delivery and handling cost है, कॉस्ट ऑफ साइट प्रिपरेशन है, कंसल्टेंसी फी है, estimate dismantling and site restoration cost है, ठीक जी सर। ये टोटल कॉस्ट आ गया, ठीक। चले हाँ जी आइए देखिए क्वेश्चन क्या लिखता है। The company identified motor installed in the plant as a separate component. Sir depreciation हम कंपोनेंट के हिसाब से चार्ज करेंगे, बिल्कुल ठीक है। And a cost of 5 lakh purchase price and other cost were allocated to them proportionately. देखिए सर हमने सर एक प्लांट परचेज किया, कितने का, सर थर्टी लाख का, ठीक है जी। सर ये प्लांट के साथ कुछ कॉस्ट आ गई, ठीक है सर। अब सर प्लांट में क्या है, एक मोटर कार है जिसका परचेज प्राइस फाइव लाख है, वो इसमें इंक्लूड है, ठीक जी सर। तो बाकी प्लांट की वैल्यू सर ट्वेंटी फाइव लाख आ गई, कॉस्ट प्राइस परचेज प्राइस, ठीक जी सर। अब वो ये कह रहा है कि जो ये कॉस्ट आपने इनकर्ड की है ना, जिसको भी कैपिटलाइज किया आपने, देखिए the company identified motor car installed in the plant as a separate component and a cost of five lakh, ठीक है, and other cost were allocated to them proportionately. आप क्या करेंगे, जो आपने अदर कॉस्ट इनकर्ड की है ना सर, वो आप ना मोटर कार में और बाकी असेट में ना आप इस रेशो में सर क्या करेंगे, एलोकेट कर देंगे, ठीक जी सर। तो यहाँ पे सर अगर आप देखेंगे तो ये आपका वन सिक्स आ गया, ये फाइव अपॉन सिक्स आ गया। कैसे, total sir purchase price thirty lakh है, out of which sir motor car आपकी फाइव लाख की है, सॉरी मोटर कार नहीं मोटर, मोटर, ठीक जी सर। और part of the plant sir आपका अदर देन मोटर सर ट्वेंटी फाइव लाख है, तो सर हम इस रेशो में एलोकेट कर देंगे टोटल अमाउंट को, ठीक जी सर। ये देखिए sir thirty three lakh eighty thousand sir आपका कॉस्ट ऑफ प्लांट है including motor, divide by sir six, ये आपका मोटर की कॉस्ट आ गई, ये बाकी कॉस्ट आ गई, ठीक जी सर। चले हाँ जी आइए आगे देखिए क्वेश्चन क्या कहता है। The company estimate the useful life of the plant and those of motor as 10 year and 6 year respectively and SLA method for depreciation is used, ठीक जी सर। एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू क्वेश्चन ने कुछ दे नहीं रखी तो नील मानेंगे सर। जो आपकी मोटर है उसे हम सिक्स ईयर के हिसाब से डेप्रिशिएट करेंगे, और सर जो आपका remaining part of the plant है सर उसे हम क्या करेंगे, टेन ईयर के हिसाब से डेप्रिशिएट करेंगे, ठीक जी सर। तो मोटर पे सर पर एनम का जो डेप्रिसिएशन आएगा आपका divide by six, nine three eight eight nine, ठीक जी सर। और सर यहाँ पे जो डेप्रिसिएशन आएगा सर वो आएगा आपका divide by ten, two eight one six six seven, ठीक, ये आपका डेप्रिसिएशन आ जाएगा पर एनम। आइए आगे बढ़ते हैं। At the end of year four the company replace motor installed in the plant at a cost of six lakh, ठीक जी सर। उन्होंने क्या किया सर, फोर ईयर के बाद मोटर को रिप्लेस कर दिया सर सिक्स लाख से। तो हम लोग क्या करेंगे सर, जो पुरानी मोटर है उसका जो भी कैरिंग अमाउंट आ रहा होगा उसे डिकैपिटलाइज कर देंगे। कितना कैरिंग अमाउंट आ रहा होगा सर, ये जो कॉस्ट है इसमें से सर हम ये डेप्रिसिएशन पर एनम के हिसाब से माइनस कर देंगे, तो nine three eight eight nine into four sir depreciation आ रहा होगा थ्री सेवन फाइव आपका ट्रिपल फाइव, ठीक है, आपका फाइव फाइव सिक्स है यहाँ पे, वो राउंडिंग ऑफ में आ गया सर। ये कैरिंग अमाउंट हो गया, इसे हम क्या करेंगे सर, डिकैपिटलाइज कर देंगे, ठीक है, फोर ईयर के बाद ध्यान रखना। और सर न्यू मोटर को सिक्स लाख से सर क्या करेंगे, कैपिटलाइज कर देंगे, ठीक जी सर। और जो रिमेनिंग पार्ट ऑफ द आपका प्लांट है सर, उसका जो कैरिंग अमाउंट आ रहा होगा सर, ये पर ईयर के हिसाब से डेप्रिसिएशन फोर ईयर का आ जाएगा, तो कैरिंग अमाउंट सर जो आ रहा होगा सर सिक्सटीन लाख नाइन्टी थाउजेंड से सर कैरिंग अमाउंट आ जाएगा, कैरिंग अमाउंट ऑफ प्लांट ये अदर देन मोटर, ठीक। चले हाँ जी सर आइए, इसके बाद देखिए क्वेश्चन क्या लिखता है।
And estimated useful life of the new motor to be five year, ठीक है सर, इसे फाइव ईयर के हिसाब से सर हम क्या करेंगे सर, डेप्रिसिएशन चार्ज कर लेंगे, ठीक जी सर। अगर एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू वगैरह तो वो कंसिडर कर लेंगे, ठीक जी sir. Also, the company revalued its entire class of fixed asset at the end of the year 4. The revalued amount of the plant as a whole is 25 lakh. अब सर यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात देखिए, उसने रिवैल्यूड अमाउंट ना अदर देन मोटर नहीं दिया सर, उसने बोला कि जो प्लांट है ना उसे हमने रिवैल्यू कर दिया कितने पे, 25 लाख पे, ठीक है, पूरे प्लांट को। अब सर प्लांट में तो मोटर भी आएगी और मोटर की करंट कॉस्ट कितनी है, 6 लाख, तो सर बाकी जो प्लांट है सर वो 19 लाख का आ गया। ये देखिए सर, चले जी सर। अब सर क्योंकि ये हमने रिवैल्यू किया है तो जो भी कैरिंग अमाउंट और रिवैल्यूड अमाउंट का डिफरेंस है उसे ट्रीट करना पड़ेगा सर। यहाँ पे 210 का अपना रिवैल्यूएशन रिजर्व आ गया, गेन आ गया, ठीक जी सर। अच्छा, अब अगर मैं डेप्रिसिएशन की बात करूँ तो सर 120 आएगा आपका न्यू मोटर पे, और सर क्योंकि उसकी रिमेनिंग यूजफुल लाइफ 5 ईयर है सर, जो रिमेनिंग प्लांट है उसकी यूजफुल लाइफ में कोई चेंज नहीं है, तो 19 लाख 6 ईयर लाइफ बची हुई है, 3,16,667 से सर डेप्रिसिएशन पर एनम आ जाएगा आपका अदर देन प्लांट पे, ठीक जी, मतलब, अ, प्लांट अदर देन मोटर पे। At the end of year 8, अब सर ईयर 8 के बाद the company decide to retire the plant from active use, ठीक है, and also dispose the plant as a whole. Sir उसने पूरे प्लांट को 6 लाख पे बेच दिया, ठीक जी सर। तो सर जो भी कैरिंग अमाउंट और आपका सेल वैल्यू का डिफरेंस होगा पी एंड एल अकाउंट में चला जाएगा, और जो रिवैल्यूएशन सरप्लस का सर अपना बैलेंस था उसे हम रिटेन अर्निंग में ट्रांसफर कर देंगे, ठीक जी सर। अब आइए सर यहाँ पे कैरिंग अमाउंट कितने से आ जाएगा सर, 120 से, क्योंकि 4 ईयर का 480 डेप्रिसिएशन आ गया, ये देखिए। और सर यहाँ पे ये कैरिंग अमाउंट सर आपका 633332 आ गया, क्योंकि 4 ईयर का डेप्रिसिएशन आ गया, ठीक जी सर। अब सर यहाँ पे ना एक मुद्दा ये उठता है कि जो 6 लाख है इसे सर कैसे एलोकेट करें। देखिए सर एक तो तरीका ये हो सकता है कि हम लोग क्या करें सर, ओरिजिनल कॉस्ट के हिसाब से सर, जो ओरिजिनल कॉस्ट है ना हमने 1/6 और 5/6 के हिसाब से एलोकेट किया था, उस हिसाब से एलोकेट कर लें, लेकिन वो चीज़ सर प्रैक्टिकल पॉसिबल मतलब आपका रिलायबल नहीं हो पाएगी ज़्यादा, वो चीज़ ज़्यादा रिलायबल इसलिए नहीं हो पाएगी क्योंकि सर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सर इसको हमने रिवैल्यूड कर रखा है और रिवैल्यूड अमाउंट सर आपके परचेस प्राइस से अलग था, ठीक जी सर। सर क्या हम इस रेशो में एलोकेट कर सकते हैं फिर? सर इस रेशो में हम एलोकेट कर लेते अगर अपनी यूजफुल लाइफ सेम होती, क्योंकि यूजफुल लाइफ अलग है, इसका मतलब सर क्या इस पर डेप्रिसिएशन सर किसी और यूजफुल लाइफ के हिसाब से आ रहा है, इसके ऊपर डेप्रिसिएशन सर किसी और यूजफुल लाइफ के हिसाब से आ रहा है, तो बेटर क्या रहेगा सर हम इसे कैरिंग अमाउंट के रेशो में एलोकेट कर लें, ठीक जी सर। सर ये एक अल्टरनेटिव है, ठीक, चले जी सर। तो 6 लाख डिवाइड बाई सर इसका टोटल आ जाएगा आपका eight fifty sorry seven fifty three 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 two into sir आपका one twenty sir nine five five seven five sir इसका कैरिंग अमाउंट आ गया, remaining sir carrying amount sorry nine double five seven five sir proceeds amount इसका आ गया मोटर का, और बाकी sir proceeds amount other part का आ गया प्लांट का, ठीक जी सर। सर ये लॉस आ जाएगा पीएनएल अकाउंट में राइट ऑफ कर देंगे, टू टेन सर हम लोग कहाँ भेज देंगे, रिटेन्ड अर्निंग, ठीक जी सर। चलिए आगे चलते हैं सर। एक ना जो क्वेश्चन नंबर एटीन है ना, इससे रिलेटेड एक बड़ा प्यारा सा कॉन्सेप्ट है, मैं एक्सप्लेन करूंगा पहले उस कॉन्सेप्ट को ना, क्योंकि फिर क्वेश्चन एटीन में आपकी कोई क्वेरी आएगी नहीं। देखिए सर क्या होता है, मेरे को एक सिनेमा हॉल बनाना था, ठीक जी सर। अब उसके लिए सर मैं लैंड देख रहा था, ठीक जी सर। अब मैं एक बंदे के पास जाता हूँ सर, उसके पास ना यहाँ पे लैंड थी और कुछ बिल्डिंग भी बनी हुई थी यहाँ पे उसकी ना, ठीक जी सर, कुछ पार्ट बिल्डिंग का बना हुआ था, ठीक। लेकिन सर ये बिल्डिंग मेरे लिए ना इरेलीवेंट थी, इसकी कोई वैल्यू नहीं थी मेरे लिए। क्यों? क्योंकि सर मेरे को तो नए सिरे से सर एक क्या करना था, कंस्ट्रक्शन करना था और सिनेमा हॉल बनाना था, ठीक जी सर। मैं इसके मालिक के पास जाता हूँ, मैंने कहा भाई साहब लैंड परचेज करनी है, कितने की होगी? उसने कहा इलेवन करोड़ की। मैंने कहा कैसी बातें कर रहे हैं आप? उसने कहा क्यों साहब? मैंने कहा साहब लैंड तो टेन करोड़ की है वैल्यूएशन के हिसाब से, आप जो भी प्राइस पर स्क्वायर फीट मांग रहे हैं। कहता साहब वन करोड़ की बिल्डिंग है। मैंने कहा मेरे लिए तो यूजलेस है। कहता साहब मेरे लिए भी यूजलेस है, मैं खाली बिल्डिंग किसको बेचूंगा, ठीक। तो सर यहाँ पे मैंने क्या किया सर, इस लैंड एंड बिल्डिंग को परचेज कर लिया। तो सर इस केस में पता क्या होगा सर, इलेवन करोड़ की लैंड की कॉस्ट मानी जाएगी। और इतना ही नहीं सर, जब मैं इसे डिसमेंटल करूंगा ना सर, तो सर वो भी कहीं ना कहीं डायरेक्ट कॉस्ट का पार्ट बन जाएगा, क्योंकि सर सिनेमा हॉल बनाने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा सर, इसे डिसमेंटल करना पड़ेगा, ठीक जी सर। चलिए यहाँ पे सर एक ऐसा ही पॉइंट है, तो बच्चों को बड़ी क्वेरी रहती है, इसके बाद सर क्लैरिटी आ गई होगी आपको। और सर जब भी मैं कोई कॉन्सेप्ट में कहता हूँ ना आपको क्लैरिटी आ गई होगी, तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें अपना, ठीक। Preet limited intend to set up a steel plant. Sir Preet ने क्या किया सर, एक स्टील प्लांट सेटअप किया, ठीक, for which it has acquired a dilapidated factor, factory होगा ये ना, जर्जर अवस्था में फैक्ट्री, ठीक, having an area of five thousand acre at a cost of sixty thousand per acre, ठीक है। Preet limited has incurred rupees one point one crore on demolishing the old factory building thereon. A sum of 63 lakh including 5% GST thereon was realized from the sale of the material salvaged from the site. Sir अब जो जीएसटी सर हमने कलेक्ट किया उसे बेच के, तो सर वो तो हमें गवर्नमेंट को सबमिट कराना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा। तो 60 लाख का सर अपने पास नेट कलेक्शन आ गया। कैसे सर? देखिए आपका 63 लाख जो है ये अमाउंट है इंक्लूडिंग आपका जीएसटी, ठीक जी सर। तो 63 लाख डिवाइड बाय सर 1.05%, ठीक जी सर। आपका 60 लाख सर ये रियलाइजेबल वैल्यू आ जाएगी। कॉस्ट सर हमने इनकर की है 1.10 करोड़ की, तो 50 लाख सर ये अमाउंट हम क्या करेंगे, कैपिटलाइज कर देंगे, ठीक जी सर। सर 5000 इंटू आपका 60,000, तो सर ये आपका 3000 लैक्स आ गया। तो 3000 लैक्स से सर हम लोग क्या करेंगे, लैंड की कॉस्ट को कैपिटलाइज करेंगे।
ये देखिए। और सर आपका जो डिमोलिशन एक्सपेंडिचर है net of salvage income sir 50 lakh से आ जाएगा, 1 करोड़ 10 लाख माइनस 60 लाख का सर जो हमने अमाउंट रियलाइज किया, ठीक जी सर। अच्छा, उसके बाद लिखते हैं Preet limited incurred stamp duty and registration charge of 7% of the land value. Sir आपका 3000 इंटू 7% सर आपका 210 आ जाएगा। 8 लाख के सर कंसल्टेंसी चार्जेस है और हमने सर इनकर किया 125 आपका टाइटल गारंटी इंश्योरेंस, ठीक। तो सर ये सब कॉस्ट क्या हो जाएगी, कैपिटलाइज्ड हो जाएगी, ठीक जी सर। और आपसे sir cost of the land मांगी क्वेश्चन ने, compute the value of the land acquire, ठीक। चले हाँ जी सर आइए अब हम चलते हैं MCQ पे। देखिए बेटा मैं आपको बता दूँ, MCQ ना एग्जाम में आप तभी हैंडल कर पाएंगे, केस सिनेरियो तभी आप हैंडल कर पाएंगे जब आपको ना कॉन्सेप्ट की बहुत अच्छे से नॉलेज होगी। और मैं अपनी क्लास के अंदर ना, चाहे मेरा फास्ट ट्रैक कोर्स भी क्यों ना हो, मैं उसमें भी 100% कॉन्सेप्ट ना बहुत डिटेल में कवर कराता हूँ, ठीक। हर कॉन्सेप्ट को मैं एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन करता हूँ और जहाँ पे लगता है ना कि ये कॉन्सेप्ट थोड़ा टेक्निकल है, मैं उसको तोड़ के सर उसके पार्ट के एग्जाम्पल बनवाता हूँ, ठीक। चलिए MCQ पे चलते हैं, आप पेज नंबर 5.61 पे पहुंचेंगे जल्दी से। Question 1, as per AS 10 property plant and equipment, which of the following cost is not included in the carrying amount of an item of PP? Sir जब हम लोग एक पीपी के आइटम का कैरिंग अमाउंट कैलकुलेट करेंगे तो इसमें से कौन सी कॉस्ट को इंक्लूड नहीं करेंगे? Sir cost of site preparation include करेंगे, cost of relocating sir include नहीं करेंगे, installation and assembly cost sir include करेंगे, initial delivery and handling cost sir include करेंगे, ठीक जी sir. As per AS 10 revised PP, an enterprise holding investment property should value investment property sir as per fair value, under discounted cash flow, under cost model. मैं आपको बता देता हूँ, देखिए प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में सर जो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी होती है ना, हम उसे इनिशियली मेजर करते हैं सर एज पर AS 13, ठीक। सब्सिक्वेंटली सर उसके ऊपर AS 10 लगता है, लेकिन AS 10 में सर जो कॉस्ट मॉडल रिवैल्यूएशन मॉडल है ना सर, दोनों ऑप्शन अवेलेबल नहीं होते, सिर्फ कॉस्ट मॉडल अवेलेबल होता है, ठीक जी sir. A plot of land with carrying amount of rupees 1 lakh was revalued to 150 at the end of the year 2, ठीक है। Subsequently, due to drop in the market value, the land was determined to have a fair value of 130 at the end of the year 4. बिल्कुल आराम से सर क्वेश्चन समझेंगे। देखिए हमारे पास सर क्या एक लैंड है जिसका कैरिंग अमाउंट सर अपना 1 लाख है, ठीक है। उसे 150 पे हमने क्या किया, रिवैल्यू कर दिया ईयर 2 के एंड में, तो सर 50,000 आपका कहाँ चला जाएगा, रिवैल्यूएशन रिजर्व में, ठीक जी sir. Subsequently due to drop in the market value the land was determined to have a fair value of 130। तो सर अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो 20,000 का जो लॉस हुआ है उसे हम क्या करेंगे सर, सब्सिक्वेंट लॉस है इसके अगेंस्ट चार्ज कर लेंगे, ठीक जी sir. Assuming that the entity adopt revaluation model, what would be the accounting treatment? Initial upward revaluation of 50,000 credited to revaluation reserve, ठीक है। सब्सिक्वेंट सर पेनल में जाएगा सर, इसके अगेंस्ट चार्ज हो जाएगा।
पी एंड एल गलत है, रिवैल्यूएशन रिजर्व और सब्सिक्वेंट सर आप रिवैल्यूएशन रिजर्व के अगेंस्ट एडजस्ट कर लेंगे, ठीक जी सर। चले, हाँ जी सर, आइए question number 4, a plot of land with a carrying amount of 1 lakh was revalued to 90,000, ठीक है, at the end of the year 2, तो सर 10,000 आप पी एंड एल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे। Due to increase in the market value the land was determined subsequently, due to increase in the market value the land was determined to have a fair value of 1,05,000, ठीक जी sir. Subsequently sir fair value कितनी होगी, 1,05,000, तो 15,000 का सर जो गेन है क्या हम इसे रिवैल्यूएशन रिजर्व में लेके जाएंगे? नहीं सर, पहले हम लोग पुराने लॉस की रिकवरी करेंगे और 5,000 सर कहाँ लेके जाएंगे फिर आपका रिवैल्यूएशन रिजर्व में, ठीक जी सर, मतलब 10,000 सर आपका पी एंड एल अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। Was determined to have a fair value of 1,05,000 at the end of the year 4. Assuming that the entity adopt revaluation model, what would be the accounting treatment of revaluation? Initial downward sir revaluation reserve no. Initial downward sir 10,000 debt to P&L बिल्कुल ठीक है। Subsequent sir credit into P&L no. Initial sir हम डाउनवर्ड वैल्यूएशन को सर पी एंड एल अकाउंट में चार्ज करेंगे, बिल्कुल ठीक है। सब्सिक्वेंट सर जो अपवर्ड रिवैल्यूएशन हुआ 10,000 का सर उसे पी एंड एल अकाउंट में क्रेडिट करेंगे और 5,000 सर रिवैल्यूएशन रिजर्व में लेके जाएंगे, बिल्कुल ठीक है, ठीक जी sir. On sale of asset which was revalued upward, what would be the treatment of revaluation reserve? Sir उसे रिटेन अर्निंग में ट्रांसफर कर देंगे। Revaluation reserve is credited to P&L, no, option B retained earning में चला जाएगा, ठीक जी sir. A machinery was purchased having an invoice price of 1,18,000 including GST 18,000. The GST amount is available as input tax credit. The rate of depreciation 10% on SLM, ठीक है, तो 1 लाख सर आपका असेट की कॉस्ट आ गई, डेप्रिसिएशन सर 10% के हिसाब से आ गया। डेप्रिसिएशन सर कितना आएगा सर 10,000 आ जाएगा, ठीक जी सर। चले, हाँ जी, चलिए इसी के साथ सर ए एस टेन समाप्त होता है और अब हम चलेंगे सर ए एस टू में। सर ए एस टू का नाम है वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री। हम इन्वेंट्री का वैल्यूएशन कैसे करेंगे? कहता साहब इनिशियली हम लोग इन्वेंट्री को कॉस्ट प्राइस पर रिकॉर्ड करेंगे। सर क्या बात कर रहे हो? मैंने कहा क्यों सर? इन्वेंट्री का वैल्यूएशन होता है कॉस्ट और एनआरवी से और लोअर। मैं आपको बता दूं इन्वेंट्री इनिशियली कॉस्ट प्राइस पर रिकॉर्ड होती है, सब्सिक्वेंटली सर हम लोग वैल्यूएशन करते हैं लोअर ऑफ कॉस्ट और एनआरवी, ठीक जी सर। आइए अब डिस्कस करते हैं कि इन्वेंट्री को सब्सिक्वेंटली कैसे वैल्यू करेंगे। कहता सर इसके लिए आप इन्वेंट्री के दो पार्ट बना देंगे, एक फिनिश गुड्स एंड डब्ल्यूआईपी और एक आपका रॉ मटेरियल, ठीक जी सर। सर जो फिनिश गुड्स एंड डब्ल्यूआईपी है हम उसका वैल्यूएशन कैसे करेंगे? कहते हैं लोअर ऑफ कॉस्ट और एनआरवी, ठीक जी sir, on item by item basis. इसका मतलब क्या है कि सर जैसे मान लो मैं चेयर बेचता हूँ और मैं टेबल बेचता हूँ, ठीक जी सर, तो सर चेयर का वैल्यूएशन सर चेयर की कॉस्ट का उसके एनआरवी के साथ कंपैरिजन किया जाएगा और टेबल की कॉस्ट का सर टेबल के एनआरवी के साथ कंपैरिजन किया जाएगा। एग्रीगेट करके सर हम कंपैरिजन नहीं करेंगे, ठीक जी सर। सर जो हम इन्वेंट्री का वैल्यूएशन करेंगे कॉस्ट और NRV which is lower on item by item basis, sir हम इंडिविजुअल आइटम ले सकते हैं, ग्रुप में ले सकते हैं, ठीक जी सर। सर एनआरवी कैसे कैलकुलेट करेंगे? Sir expected selling price minus expected selling expenses minus expected cost of completion in case of WIP. देखिए क्या होता है सर, सबसे पहले हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं सर एक्सपेक्टेड सेलिंग प्राइस। वो कैसे आइडेंटिफाई करते हैं?
सर अगर रिस्पेक्टिव आइटम जो हमने ईयर एंड पे हेल्ड कर रखी है अगर वो सेल हो जाती है अप्रूवल डेट से पहले तो सर जो उसका सेलिंग प्राइस, ठीक जी सर। अगर सर अप्रूवल डेट से पहले वो आइटम बिक-, बिकती नहीं है, सेल नहीं हो पाती, तो सर सिमिलर आइटम का सेल प्राइस। अगर सर सिमिलर आइटम भी सेल नहीं होती तो हम लोग क्या करेंगे सर, फिर मैनेजमेंट एस्टिमेट लगाएगा, ठीक जी सर। सर डब्ल्यू आई पी के केस में सर हम एनआरवी कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखिए अगर डब्ल्यू आई पी सर उस स्टेज पे है कि वो इंडिपेंडेंट सेल हो सकती है तो सर उसके सेलिंग प्राइस में से हम एक्सपेक्टेड सेलिंग एक्सपेंसेस माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। लेकिन डब्ल्यू आई पी सर उस कंडीशन पे नहीं है कि वो इंडिपेंडेंट सेल हो पाए, तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे सर, फिर फिनिश गुड्स का सेलिंग प्राइस लेंगे, फिनिश गुड्स के एक्सपेक्टेड सेलिंग एक्सपेंडिचर लेंगे और सर फिर आपका एक्सपेक्टेड कॉस्ट ऑफ कंप्लीशन लेंगे इन केस ऑफ डब्ल्यू आई पी, ठीक जी सर। सर कॉस्ट कैसे कैलकुलेट करेंगे, कहता है सर कॉस्ट में आपका परचेज प्राइस आ जाएगा, मतलब परचेज कॉस्ट जिसमें सर आपका परचेज प्राइस है, आपके नॉन रिफंडेबल टैक्स है, अगर कोई सर आपका कॉस्ट इनकर्ड है जैसे सर आपका ट्रांसपोर्ट कॉस्ट है, हैंडलिंग कॉस्ट है, आपका सर लोडिंग अनलोडिंग कॉस्ट है, डायरेक्ट कॉस्ट सर जो भी, ठीक जी sir. Sir as reduced by अगर कोई रिबेट मिला या ट्रेड डिस्काउंट मिला, ठीक जी sir. Sir cost of conversion जिसमें सर आपका लेबर कॉस्ट आ जाएगी, आपके ओवरहेड कॉस्ट आ जाएंगे सर। ओवरहेड कॉस्ट में सर वेरिएबल ओवरहेड को सर हम लोग एलोकेट करके सर मतलब एज इट इज कंसिडर करते हैं, लेकिन सर फिक्स्ड ओवरहेड के केस में हम लोग क्या करते हैं सर, रिकवरी रेट कंसिडर करते हैं, ठीक जी सर। सर रिकवरी रेट हम लोग नॉर्मल प्रोडक्शन के हिसाब से सर कैलकुलेट करते हैं। हाँ, अगर एक्चुअल प्रोडक्शन ज़्यादा फिर उसे कंसिडर कर लेंगे, लेकिन अगर एक्चुअल प्रोडक्शन कम है तो सर हम लोग क्या करेंगे सर, नॉर्मल प्रोडक्शन के हिसाब से सर रिकवरी रेट कैलकुलेट करेंगे और सर जो भी रिकवरी रेट आएगी सर उसके हिसाब से सर एक्चुअल प्रोडक्शन से मल्टीप्लाई करके सर हम लोग क्या करेंगे सर, कॉस्ट को चार्ज कर लेंगे इन्वेंट्री कॉस्ट में और सर बैलेंस फिक्स ओवरहेड को हम क्या करेंगे फाइनल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे, ठीक जी सर। सर अदर कॉस्ट भी आ जाती है कई बार, जैसे मान लो मैं सर एसी बेचता हूँ, ठीक जी सर। अब एक बंदा आता है कहता है सर एसी में ये फीचर होने चाहिए, मैंने कहा सर ये फीचर तो नहीं है, लेकिन हम आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से सर एसी को बना देंगे, इसे बोलते हैं सर कस्टमाइज बेस्ड असेट, ठीक जी सर, कस्टमाइज बेस्ड इन्वेंट्री। तो सर उसमें जो भी डायरेक्ट कॉस्ट है सर वो भी आ जाएंगे, ठीक जी सर। चले हाँ जी, अब एक काम करते हैं सर, कुछ कॉन्सेप्ट सर हम सर एग्जाम्पल के साथ क्वेश्चनों के साथ कवर करेंगे। हाँ, कॉस्ट में सर क्या क्या नहीं आएगा सर, देखिए कॉस्ट में आपका सर एबनॉर्मल लॉस नहीं आएगा, स्टोरेज कॉस्ट नहीं आएगी, लेकिन सर कभी कभी क्या होता है कि जो प्रोसेस होती है ना इन्वेंट्री सर, वो मतलब इन्वेंट्री जो फिनिश्ड गुड्स बनते हैं सर दो तीन प्रोसेस से होके जाती है, ठीक। अब सर एक प्रोसेस से दूसरे प्रोसेस में जब जाएगी तो बीच में सर उसे होल्ड करना पड़ेगा, स्टोरेज करना पड़ेगा, तो सर वो कॉस्ट आ जाएगी, ठीक जी सर। सर एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड नहीं आएंगे सर, आपके जनरल ओवरहेड नहीं आएंगे sir, selling and distribution cost नहीं आएगी, ठीक जी सर। सर एक कॉन्सेप्ट और आता है आपका पैकिंग मटेरियल का। देखिए पैकिंग मटेरियल सर जो होता है ना वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है सर असेंशियल पैकिंग मटेरियल, जैसे सर कोल्ड ड्रिंक है। अब सर कोल्ड ड्रिंक को सर हम कैसे बेचेंगे सर, उसको तो कहीं ना कहीं सर, अ, पैकिंग मटेरियल में रखना पड़ेगा, ठीक जी सर। अगर सर पैकिंग मटेरियल में नहीं रखेंगे तो सर उसे हम हेल्ड नहीं कर पाएँगे, ठीक। तो सर ऐसी पैकिंग मटेरियल सर होती है प्राइमरी पैकिंग मटेरियल, सर उसे हम कॉस्ट का पार्ट मानते हैं, ठीक। सर सेकेंडरी पैकिंग मटेरियल होती है, जैसे मान लो हमने क्या किया सर, कोल्ड ड्रिंक को पैक कर दिया सर बोतल में, ठीक। अब सर टेन बोतल का सर एक पैक बना दिया, तो सर ये एक तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंडिचर होते हैं सर, उसे हम पी एंड एल अकाउंट में चार्ज करते हैं, ठीक जी सर। एबनॉर्मल लॉस को सर हम हमेशा क्या करते हैं, पी एंड एल अकाउंट में चार्ज करते हैं कॉस्ट प्राइस पे, ठीक। चले जी सर। सर रॉ मटेरियल का वैल्यूएशन और बता दो एक बार लगे तो फिर इलस्ट्रेशन करेंगे, ठीक जी सर। देखिए सर फिनिश गुड्स का अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव सेल करना होता है, लेकिन सर रॉ मटेरियल का अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव सर क्या होता है, उसे हम लोग सर प्रोसेस में लेंगे फिनिश गुड्स के, ठीक जी सर। मतलब हम सर उसे सर यूज करेंगे और नया रॉ मटेरियल परचेज करेंगे। तो सर रॉ मटेरियल का जो कंपैरिजन होता है ना कॉस्ट के साथ सर, वो हमेशा रिप्लेसमेंट कॉस्ट का होता है। उसका रीजन क्या, उसका रीजन ये है कि जो इन्वेंट्री अपने पास फिनिश गुड्स या डब्ल्यू आई पी है सर, उनका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव सर सेल करना है, लेकिन सर जो अपने पास सर रॉ मटेरियल है सर उसे हम सेल नहीं करेंगे, बल्कि सर उसे रिप्लेस कर देंगे, ठीक जी सर। तो कहता है रॉ मटेरियल का वैल्यूएशन कैसे करेंगे, कहता है अगर फिनिश गुड्स का सेलिंग प्राइस फिनिश गुड्स के कॉस्ट प्राइस के बराबर या उससे ज्यादा है तो इट मीन्स क्या है कि रॉ मटेरियल की कॉस्ट की रिकवरी हो जाएगी, तो हम रॉ मटेरियल को कॉस्ट प्राइस पे वैल्यू करेंगे, ठीक जी सर। अगर फिनिश गुड्स का सेलिंग प्राइस फिनिश गुड्स के कॉस्ट प्राइस से कम है तो सर हम लोग क्या करेंगे, रॉ मटेरियल का वैल्यूएशन करेंगे सर कॉस्ट प्राइस और replacement cost whichever is lower, ठीक। चले हाँ जी सर आइए। The company deals in three product, आप एक काम करेंगे पेज नंबर पे आएँगे 5.12 पे, ठीक जी sir. The company deals in three product आपका A B and C which are neither similar nor interchangeable, ठीक है। At the time of the closing of its account for the year X1 X2, historical cost and net realizable value of the item of the closing stock are determined as follows. What will be the value of closing stock? Sir हम लोग क्या करेंगे sir, item by item base पे वैल्यूएशन करेंगे, मतलब सर एग्रीगेट करके कंपैरिजन नहीं करेंगे सर। 28, 32 और 16। चले जी सर इलस्ट्रेशन 2 पढ़ेंगे। देखिए क्या लिखता है, X company limited purchase goods at the cost of 40 lakh, ठीक है, in October X one till March X two seventy five percent of the stock were sold, मतलब 25% स्टॉक बच गया, तो कॉस्ट बच गई सर 10 लाख, ठीक है, मतलब अनसोल्ड इन्वेंट्री कॉस्ट सर 10 लाख है, मतलब 10 लाख की कॉस्ट का गुड्स बच गए। The company want to disclose closing stock at 10 lakh, cost को दिखाना चाहती है। The expected sale value is 11 lakh and a commission at 10% on sale is payable to the agent. Sir तो आपका सेलिंग एक्सपेंडिचर माइनस कर देंगे, expected selling price sir 9.9 lakh आ गया। सर किस बेस पे हम, मतलब करेक्ट क्लोजिंग स्टॉक कितना होगा सर, 9.9 होगा, ठीक। चले जी सर, कॉस्ट और NRV whichever is lower. Illustration number 3 देखिए क्या लिखता है।
In a production process normal waste is five percent of input. देखिए सर जो नॉर्मल लॉस है ना हम उसे क्या करते हैं सर, टोटल कॉस्ट में एलोकेट कर देते हैं, ठीक है, मतलब नॉर्मल प्रोडक्शन में एलोकेट कर देते हैं। आप सिंपल समझिए सर, जैसे मान लो हमने क्या किया, हंड्रेड आपका केजी घी परचेज किया, ठीक है, और पर केजी कॉस्ट सर वन थाउजेंड है, तो वन लाख कॉस्ट आ गई। नॉर्मली सर टू परसेंट वेस्ट हो जाता है, तो सर हम क्या करेंगे नाइन्टी एट के जी में सर इसे एलोकेट कर देंगे, ठीक। तो नॉर्मल लॉस सर क्या हुआ, एलोकेट होकर एडजस्ट हो गया, ठीक जी सर। अब मान लो सर हमें नाइन्टी फाइव के जी ही घी मिला है, तो थ्री के जी सर अपना एबनॉर्मल लॉस हो जाएगा। और जो कॉस्ट है सर अपनी कितनी है पर के जी sir, one lakh divide by ninety eight sir one zero two zero into three sir, इसे हम पी एन एल अकाउंट में चार्ज कर लेंगे, ठीक जी sir. In a production process normal waste is five percent of input, five thousand metric ton of input were put in process resulting in a wastage of three hundred metric ton, ठीक है। Cost per metric ton of input is आपका रुपीज वन थाउजेंड, ठीक है। The entire quantity of the waste is on the stock at year end, state with reference to AS, how will you value the inventory in this case. ये देखिए सर फाइव परसेंट वेस्ट होता था तो सर अपना फोर सेवन फाइव जीरो आना था, लेकिन sir three hundred metric ton waste हो गया तो फोर्टी सेवन हंड्रेड का सर अपने पास आउटपुट आ गया। तो सर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो फिफ्टी सर जो अपने पास मैट्रिक टन है उसका एबनॉर्मल लॉस हो गया, ठीक जी सर। अब सर अगर यहाँ पे हम कॉस्ट पर यूनिट कैलकुलेट करें तो फाइव थाउजेंड इंटू आपका मतलब पर, पर मैट्रिक टन अगर कैलकुलेट करें five thousand into one thousand divide by sir आपका four seven five zero, sir cost per metric ton आ गई one zero five two point six three one six है, ठीक जी सर। अब सर ये अमाउंट हम लोग क्या करेंगे sir, sir P and L account में चार्ज कर लेंगे as a abnormal loss. Sir ये आ गया फाइव टू सिक्स थ्री टू। और सर इन्वेंट्री कितनी है, forty seven hundred into one zero five two point six three one six. Sir inventory आ जाएगी forty nine lakh forty seven thousand three six eight. चले जी सर, चलिए illustration number four. You are required to value the inventory per kg of finished goods consisting of material cost sir two hundred आ गया, डायरेक्ट लेबर सर कैपिटलाइज हो जाएगी, मतलब कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री का part forty, direct variable overhead sir twenty, fix production charge for the year on normal working capacity sir two lakh K G है, ट्वेंटी लाख है, तो सर आपका टेन पर के जी सर रिकवरी रेट आ जाएगा फिक्स प्रोडक्शन ओवरहेड का। सर अगर four thousand K G sir in stock है तो सर कॉस्ट कितनी आएगी, two hundred plus forty plus twenty plus ten into sir आपका फोर थाउजेंड, सर टेन लाख एट्टी थाउजेंड। चलें जी सर आइए अब चलते क्वेश्चनों पे, उसके बाद सर MCQ कवर करेंगे। क्वेश्चन नंबर सर आपका सिक्स जो है ये बिल्कुल डुप्लीकेट क्वेश्चन है जो अभी हमने एबनॉर्मल लॉस वाला क्वेश्चन किया था।
Question number 7, Mister Mahul gives the following information relating to item forming part of inventory as on 31st March X1. His factory product, product X using raw material A. Sir उसका जो फैक्ट्री प्रोडक्ट है प्रोडक्ट X, sir raw material A use कर रहा है, ठीक जी sir. 600 unit of raw material A purchase 120, replacement cost sir आपकी 90 है। तो सर अभी हमें क्या करना पड़ेगा, पहले फिनिश गुड्स का वैल्यूएशन चेक करना पड़ेगा। फिनिश गुड्स का सेलिंग प्राइस अगर फिनिश गुड्स के कॉस्ट प्राइस के बराबर या उससे ज़्यादा है तो सर हम लोग क्या करेंगे सर, इसे सर कॉस्ट प्राइस पे वैल्यू करेंगे। और सर अगर मान लो फिनिश गुड्स का कॉस्ट प्राइस फिनिश गुड्स के सेलिंग प्राइस से कम है तो सर हम क्या करेंगे, कॉस्ट और replacement cost which is lower पे वैल्यू करेंगे, ठीक जी sir. 500 unit of the partly finished goods in the process of producing X and cost incurred till date sir आपका 260 है। These unit can be finished next year by incurring additional cost of 60। तो सर हम लोग क्या करेंगे, expected selling price minus expected selling expenses minus 60 कर देंगे सर, जो भी एनआरवी आएगी सर उसका कंपैरिजन 260 के साथ करेंगे, ठीक जी सर। 1500 unit of the finish product X and total cost sir आपका 320 है, लेकिन जो expected selling price product X का सर वो 300 है, ठीक जी सर। तो हम लोग सर फिनिश गुड्स को कैसे वैल्यू करेंगे सर आपका 300 पे, 300 इंटू 1500 सर 450, क्योंकि सर सेलिंग प्राइस कम है तो एनआरवी आ जाएगी, ठीक जी सर। अच्छा रॉ मटेरियल सर कैसे वैल्यू करेंगे, क्योंकि सर फिनिश गुड्स का सेलिंग प्राइस फिनिश गुड्स के कॉस्ट प्राइस से कम है, तो सर लोअर ऑफ कॉस्ट और आपका रिप्लेसमेंट कॉस्ट, तो सर 90 इंटू आपका 600 54,000, 500 unit of partly finish goods in process, ठीक है, 260 सर कॉस्ट है डब्ल्यू आई पी की। और सर अगर एनआरवी की बात करें तो सर 240, तो 240 और 260 sir which is lower sir 240, 500 into 240 sir आपका अमाउंट आ गया 120 प्लस 54,000 प्लस आपका 450 सर 6,24,000 आंसर आ गया। चलें जी सर, चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number 8, on 31st March X1, a business firm find that cost of a partly finished unit on that date is 530, ठीक है। The unit can be finished in X1 X2 by an additional expenditure of 310, ठीक है। The finished unit can be sold of 750, okay. तो सर ये आपका पार्टली फिनिश्ड मतलब डब्ल्यू आई पी की कॉस्ट आ गई, N R V sir 750 minus sir आपका सेलिंग एक्सपेंडिचर माइनस 310, ठीक जी sir. The finish unit can be sold for 750 subject to payment of 4% brokerage, तो सर आपका 750 माइनस 4% 720 सर एडिशनल एक्सपेंडिचर सर 310 का आपको इनकर करना पड़ेगा, तो 410 आ गया, ठीक जी सर। एनआरवी तो 410 के हिसाब से हम क्या करेंगे, वैल्यू करेंगे एक बार क्वेश्चन पूरा पढ़ लेते हैं। The firm seek your advice regarding the amount at which the unfinished unit should be valued as at 31 March X1 for preparation of final account, ठीक है। Assume that the partly finished unit cannot be sold in semi finished form and its NRV zero without processing it further, ठीक है। मतलब वो ये कह रहा सर कि जो आपका पार्टली फिनिश्ड गुड्स है ना वो सेमी फिनिश्ड कंडीशन में बिक नहीं सकता। वो मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि अगर सर डब्ल्यू आई पी उस कंडीशन पे है कि वो इंडिपेंडेंट बिक सकता है तो हम लोग उसका सेलिंग प्राइस माइनस उसका सेलिंग एक्सपेंडिचर माइनस करेंगे, ठीक है। ठीक जी सर, चलिए 410। तो सर यहाँ पे क्योंकि वो बिक नहीं सकता तो हम लोग क्या करेंगे, फिनिश गुड्स के सेलिंग प्राइस में से फिनिश गुड्स के सेलिंग एक्सपेंडिचर घटाएंगे और उसमें सर कॉस्ट ऑफ कंप्लीशन घटाएंगे, ठीक। 410 पे सर क्या होगा, वैल्यूएशन आ जाएगा। चले जी सर, चलिए अब चलते हैं MCQ पे। बेटा मैं फिर से इस बात को बोलूँगा कि MCQ और केस सिनेरियो तभी हैंडल हो पाएंगे जब आप कॉन्सेप्चुअली स्ट्रॉन्ग होंगे, ठीक। तो जब भी आप पढ़ाई करें सर, जहां से पढ़ाई करें आप ना, कॉन्सेप्ट आपने अच्छे से क्लियर करने हैं। आइए MCQ के लिए आप पेज नंबर 5.16 पे आएंगे। Which item of inventory is under the scope of AS2 revised? WIP arising under construction contract, no. Raw material sir बिल्कुल है। Share no. Debenture held as stock in trade no. ठीक जी सर, चले हाँ जी। Material and other supply held for use in the production of inventory are not written down below cost if the finished product in which they will incorporate are expected to be sold at or above cost. All the following costs are excluded while computing value of inventory except selling and distribution sir exclude होता है। Allocated fixed production overhead based on normal capacity sir ये include करते हैं। Abnormal wastage sir exclude होता है। Storage cost sir जो कि necessary नहीं है सर उसे भी हम exclude करते हैं। Storage cost which is not necessary लिख लगता है यहाँ पे, not necessary आएगा, ठीक जी sir. Part of the production process, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 देखेंगे। Identify the statement which is oblique are incorrect. Sir आपने बताना है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ठीक। Storage cost which is a necessary part of the production process is included in inventory valuation. Sir storage cost जो कि नेसेसरी पार्ट है प्रोडक्शन प्रोसेस का सर वो आपका इन्वेंट्री के वैल्यूएशन में इंक्लूड होगा, बिल्कुल सही है सर, तभी तो सर यहाँ पे नोट लिखवाया, ठीक। हमें इनकरेक्ट बताना। Administrative overhead are never included in the inventory valuation, incorrect, ठीक। चले जी सर, चलिए इसी के साथ sir A S ten A S two समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, all the best, God bless you. और हाँ, इस बार एग्जाम फोड़ के आएंगे।